Okay, see here, income from business में अपना चैप्टर 4 पार्ट में है ना, तो ये देखो अपना पार्ट 1 क्या था, डिडक्शन अंडर सेक्शन 32 37, ये हो चुका है, स्क्रीन पर देखो। एंड फिर सेकेंड पार्ट क्या था, ये एक्सपेंसेस एक्सप्रेसली डिसअलाउड, ये भी हो चुका है। अभी नेक्स्ट क्या पढ़ना है, स्क्रीन पर देख तो ही फीलिंग आएगी। नेक्स्ट अपने को पढ़ना है सेक्शन 28 एंड 41, मतलब अभी इनकम की थियरी है। तो सुनो, सेक्शन 28 41 है, पढ़ना क्या अपने को, ये सेक्शन अपने को सिखाता है, सुनो क्या सिखाता है, सुनो तो सही, कि ऊपर कौन कौन सी इनकम ऐड होंगी। 28 41 पढ़ने का लक्ष्य यही है कि अपने को पता होना चाहिए कि ऊपर, ऊपर मतलब अपने स्टेटमेंट में ऊपर कौन सी कौन सी इनकम ऐड होती है। और ऐसे नहीं कोई भी इनकम को ऐड कर दो, ऐसा थोड़ी होता है। इनकम टैक्स में हर इनकम का अलग हेड है, तो इधर दूसरे हेड्स का इनकम तो नहीं डाल सकते। Like dividend income is income from other source, winnings from lottery income from other source, rent income, house property का इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी, तो ऐसे कुछ भी तो नहीं डाल सकते ना। तो सी एक चीज तो कॉमन सेंस है, इधर देखो जो भी डालेंगे वो बिजनेस की इनकम ही होगी, ऊपर जो भी डालेंगे वो बिजनेस की इनकम ही होगी। लेकिन उसके बावजूद भी स्टूडेंट को पता होना चाहिए कि प्रिसाइसली क्या, प्रिसाइसली ऊपर क्या क्या ऐड होगा, तो उसके लिए लिस्ट दी है गवर्नमेंट ने सेक्शन 28 और 41 में। सी वो लिस्ट के बगैर भी कॉमन सेंस से स्टूडेंट समझ सकता है कि चलो ना कोई भी इनकम हो, अगर वो इनकम ये देखो बिजनेस की है तो ऊपर डालना ही है। जिस तरह से खर्चों में कैसे रूल है कॉमन सेंस का, कोई भी खर्चा बिजनेस का है तो माइनस करना ही है, तो वो कॉमन सेंस तो इनकम में भी लागू होती है। इफ इनकम फ्रॉम बिजनेस मतलब बिजनेस से रिलेटेड है तो ऊपर ऐड होगा ही, लेकिन in spite of that still you are suppose to know the precise items which we add. और उसके लिए पता है, ये देखो सेक्शन 28 में गवर्नमेंट ने 9 आइटम्स की लिस्ट दी है और सेक्शन 441 में 4 आइटम्स है। अरे मतलब सेक्शन 28 की 9 आइटम्स, सेक्शन 41 की 4 आइटम्स अपने को याद होने चाहिए। दिस विल एक्सप्लेन यू कि प्रिसाइसली ऊपर क्या क्या ऐड होता है। और ये जो 9 और 4 बोला है ना, ये मेरा बनाया हुआ है। एक्ट में तुम लोग एक्ट खोल के बैठोगे, उधर सेक्शन 28 देखोगे, शायद लिस्ट में ज़्यादा पॉइंट्स दिख सकते हैं, लेकिन मैंने तो स्टूडेंट ओरिएंटेड नोट्स बनाया ना, तो वो हिसाब से स्टूडेंट्स को बोलता हूँ 9 आइटम सेक्शन 28 का, 4 आइटम सेक्शन 41 का। जबकि एक्ट में थोड़ा नंबर आगे पीछे हो सकता है, 9 का 10-15 मिल सकता है, लेकिन इन लोगों का अरेंजमेंट भी बहुत वि-, विचित्र होता है।
But exam point of view से अपने को 9 आइटम्स सेक्शन 28 का याद करना, 9 आइटम सेक्शन 41 का। तो सुनो, पहले सेक्शन 28 चालू हो रहा है। तो एज पर सेक्शन 28 सबसे पहली चीज जो ऊपर आनी चाहिए वो क्या है मालूम है? Gross profit of the business. खत्म हो गया एक पॉइंट। ऐसे 9 पॉइंट पढ़ाऊंगा खत्म हो जाएगा फिर। तो पहला पॉइंट क्या था? ग्रॉस प्रॉफिट ऊपर आएगा। सीधी बात है ना, ये एक तरह का प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट ही तो है। तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट की शुरुआत में ऊपर तो जीपी आएगा, वो तो मैंने पहले ही बता रखा था। तो ये सेक्शन 28 का पहला पॉइंट है। कुल कितने पॉइंट है? 9। दूसरा, fees receive for providing services. See GP तो गुड्स बेचने वालों का होता है, जीपी तो गुड्स बेचने वालों का होता है, लेकिन हर कोई थोड़ी गुड्स बेचता है। जैसे मैं इधर गुड्स बेच रहा हूँ कि सर्विसेज दे रहा हूँ, सर्विसेज तो मेरी इनकम क्या है? फीस। तो सेकेंड पॉइंट इज फीस। तो फर्स्ट पॉइंट था गुड्स बेचने वालों का जीपी ऊपर लिख दो, एंड सेकेंड पॉइंट बोलता है सर्विस देने वालों तुम लोग फीस ऊपर लिख दो। अरे ये सब कॉमन सेंस वाली चीजें है। ये जो मैं नौ नौ आइटम जो बोल रहा हूँ ना, आधी चीज तो लगे हाँ मालूम है ना ये तो, लेकिन क्या है लिस्ट एक बार खत्म तो करनी पड़ेगी ना। तो फर्स्ट था gross profit, second was fees for providing services, specially for coaching class, chartered accountant, lawyers, इन लोग के लिए तो फीस इनकम होती है ना। Third point, gift from customers and clients. Gift from customers and clients, जैसे सी दोस्ती यारी रिश्तेदारी में गिफ्ट मिलता है ना, तो वो इनकम फ्रॉम अदर सोर्स में आता है। सुना होगा इनकम फ्रॉम अदर सोर्स में 50,000 तक गिफ्ट होता है तो टैक्स नहीं आता, 50 के ऊपर है तो फुल्ली टैक्सेबल, लेकिन वो दोस्ती यारी रिश्तेदारी वाला गिफ्ट है। लेकिन कस्टमर से गिफ्ट मिला ना तो it is part of income from business. जैसे कस्टमर क्यों गिफ्ट दे रहा है, मान लो मैं लॉयर हूँ और मैंने क्लाइंट को केस जीता दिया, तो क्लाइंट खुश, तो उसने मुझे फीस भी दी प्लस मुझे कुछ गिफ्ट भी दी, और गिफ्ट में कोई गोल्ड चेन दिया मुझे, तो वो गोल्ड चेन की वैल्यू भी इधर आएगी। लॉयर बोलेगा गोल्ड चेन मैंने थोड़ी मांगा, तो मैंने तो अपनी फीस मांगी थी, वो तो उसने खुशी से दिया। अरे खुशी से क्यों दिया? क्योंकि तूने तेरे धंधे में अच्छी सर्विस दी। और अगर तुम अपने बिजनेस में कुछ अच्छा करते हो, उसके रिटर्न में कुछ मिलता है, तो भले वो तुमने मांगा नहीं होगा, सामने वाले ने खुशी से दे दिया, it even that is part of your business income. अरे जैसे बच्चों ने मेरे को डीटी का फीस दिया है, तुम लोग सब मेरे को एक्स्ट्रा कुछ गिफ्ट भी दे दो, तो उसको भी इनकम में लेना पड़ेगा मुझे, क्योंकि तुम्हारे से मेरा कोई पर्सनल रिलेशन तो नहीं है, बिजनेस रिलेशन है ना। और बिजनेस रिलेशन में गिफ्ट भी मिला तो इनकम फ्रॉम बिजनेस। एक्चुअली पता है एक्ट में ऐसा लिखा है, देखो गिफ्ट फ्रॉम कस्टमर और value of any benefit और perquisite arising in the course of business और Profession. बोल के बताओ क्या बोला? गिफ्ट फ्रॉम कस्टमर्स, फिर और value of any benefit और perquisite arising in the course of business और Profession. Any benefit और परक्यूजिट मतलब क्या मालूम है? Business करते टाइम कोई भी बेनिफिट अराइज हुआ और परक्यूजिट, परक्यूजिट मतलब क्या होता है बताओ? Perquisite is something over and above extra में जो मिला है। जैसे आज मैंने तुम लोग से क्या चार्ज किया है कि डीटी पढ़ा रहा हूँ, मेरे को इतनी फीस दे दो बस, तो वो तो फीस है ना, लेकिन ऊपर से तुम लोग कुछ एक्स्ट्रा देने की इच्छा रखो तो, तो परक्यूजिट हो गया। कोई देता नहीं है, एग्जाम्पल बना रहा हूँ खाली। तो फीस के अलावा मेरे को स्टूडेंट्स लोग कुछ एक्स्ट्रा देता है तो उसको क्या बोलेंगे? It is a perquisite arising in the course of my business और Profession. तो सी परक्यूजिट बेनिफिट ही होता है, ये खाली लॉ में वर्ड लिखा है वैल्यू ऑफ एनी बेनिफिट और परक्यूजिट। बेनिफिट एक जन, मतलब कोई भी बेनिफिट हो, एक्चुअली वर्ड बेनिफिट और परक्यूजिट नहीं है, arising on the course of business मतलब Business करते टाइम कुछ भी बेनिफिट अराइज हुआ, चाहे उसको तुम बेनिफिट बोलो कि परक्यूजिट बोलो। सी बेनिफिट और perquisite one in the same. Perquisite word भी क्या होता है, मतलब पर्सनल बेनिफिट मिला है मुझे, परक्यूजिट पर्सनल बेनिफिट। जैसे आज तुम लोग मेरे को कुछ गिफ्ट विफ्ट दे दो तो मुझे पर्सनली बहुत मजा आ रहा है ना, लेकिन क्यों मजा आया? क्योंकि it is arising in the course of my Business. तो इन शॉर्ट से ये बेनिफिट परक्यूजिट वर्ड को पकड़ के नहीं बैठना है, कुछ भी चीज हो, चाहे उसको गिफ्ट बोल लो, बेनिफिट बोल लो, परक्यूजिट बोल लो, मतलब बेसिकली गवर्नमेंट क्या बोल रही है, तुम तुम्हारे क्लाइंट से जो चार्ज करते हो उसके अलावा कुछ भी एक्स्ट्रा मिल गया वो तेरी इनकम में लेना पड़ेगा। जैसे फॉर एग्जांपल डॉक्टर्स लोग को क्या है, पेशेंट्स लोग से खाली फीस मिलती है, लेकिन कोई फ्री सैंपल्स दे दे के जाता है, मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव्स दवाइयों के सैंपल, चलो ये दवाइयाँ आप रखो फ्री में, हमारी दवाइयों को प्रमोट करो। अरे डॉक्टर्स को मिलता है ना फ्री सैंपल्स। अरे जैसे मैं डॉक्टर डिस्पेंसरी चला रहा हूँ तो मरीजों से जो फीस मिला वो तो फीस है, लेकिन उसके अलावा in the course of my Profession कोई मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव आ गया, फार्मास्यूटिकल कंपनी वाला, उसने कुछ फ्री सैंपल्स दे दिए, तो ये भी बेनिफिट है। अरे मतलब ये एग्जाम्पल दे दिया। या फिर कोई डॉक्टर को कोई पेशेंट उसको फ्री टिकट दे दिया सिंगापुर का, क्यों दिया? यार डॉक्टर आप बहुत अच्छी सर्विस देते हो, मेरे को तो कुछ भी बीमारी होती है आपकी एक दवाई से मैं ठीक हो जाता हूँ, मजा आता है आपके साथ। आप एक काम करो, सिंगापुर का ट्रिप मैं स्पॉन्सर कर रहा हूँ, तो ये भी वो ही हो गया ना। अरे मैं अलग अलग एग्जाम्पल दे रहा हूँ, मतलब लॉजिक क्या है, मतलब बिजनेस करते हैं बिकॉज ऑफ बिजनेस होना चाहिए। हाँ? बाद में सिंगापुर की फ्री एयर टिकट मिली हो के, फ्री सैंपल्स मिले हो दवाइयों के, कि कुछ भी मिला हो, anything which arises from business is part of business income. See ये लॉ को क्यों बोलना पड़ता है हमें, नहीं तो पब्लिक क्या एकदम कट्टर हो जाती है। हम गुड्स बेचते तो ग्रॉस प्रॉफिट ही आएगा, हम सर्विस देते तो फीस ही आएगा। तो लेकिन लॉ इधर बोल रहा है भाई वो सब तो आता ही है, उसके अलावा कोई गिफ्ट मिल गया, कोई परक्यूजिट मिल गया, फिर कोई भी तरह का बेनिफिट मिल गया, but which arises in the course of a business, not in your personal life. हाँ, जैसे मेरे चाचा मेरे को कुछ दे देवे, फ्री सिंगापुर की टिकट दे देवे, तो that is not arising in the course of my business, that is arising in my personal life, वो नहीं आएगा। नाइन पॉइंट्स में से तीसरा पॉइंट चल रहा था ये, फर्स्ट था ग्रॉस प्रॉफिट, फीस, तीसरा गिफ्ट बोल लो, perquisite, benefit, anything arising in the course of business. और इस पे तो इन्होंने टीडीएस भी चालू कर दिया अभी। मतलब ये जो बोल रहा ना बिजनेसमैन को कुछ भी बेनिफिट अराइज हो रहा है, परक्यूजिट मिल रहा है, तो उस पर जो बेनिफिट देता है उसको टीडीएस भी काटना पड़ता है। एनीवे उसके ऊपर मैं बाद में बात करूंगा, लेकिन ये चीजों के ऊपर लॉ इन दिनों कुछ डिटेल प्रोविजंस बना रही है। अरे इस वक्त तो एक्ट में अमेंडमेंट भी डाला इन लोग ने, whether the benefit is in cash और काइंड। एक्चुअली अमेंडमेंट की जरूरत नहीं थी, इट इज अ क्लैरिफिकेशन। अरे लोग इस पे भी झगड़ते, अरे पैसे थोड़ी मिले, सिंगापुर का टिकट मिला है तो भी उसका वैल्यू। अरे सिंगापुर का फ्री टिकट मिला तो क्या आएगा, सिंगापुर का टिकट का प्राइस होता है ना, तो उसका वैल्यू। जैसे डॉक्टर को दवाइयों के भर भर के फ्री सैंपल्स आ गए तो दवाइयों का प्राइस होगा ना एमआरपी, उसकी वैल्यू। अरे कोई भी चीज़ फ्री में मिले उसकी वैल्यू तो होती है ना यार। आज किसी बच्चों को मैं फ्री में पढ़ दे दूँ, आज डीटी फ्री में पढ़ ले तो पंद्रह हज़ार उसकी वैल्यू हो गई ना यार, जो फीस है अपनी। तो इन शॉर्ट जो भी चीज़ मिली उसकी वैल्यू तो आइडेंटिफाई कर ही सकते हैं, और एनीवेज वो तो क्वेश्चन में दे ही देंगे। लेकिन अभी मैं ये बोल रहा था कि इन दिनों में गवर्नमेंट ऐसी चीज़ों के ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान दे रही है। इसके ऊपर लास्ट बजट में दो हज़ार बाईस के बजट में, हाँ, तेईस का नहीं, दो हज़ार बाईस के बजट में अमेंडमेंट भी डाला था कि ऐसा जो बेनिफिट परक्यूजिट होता है उस पर टीडीएस भी काटना पड़ेगा। मतलब नवंबर तेईस वालों के लिए लेटेस्ट अमेंडमेंट की तरह था, वो टीडीएस के चैप्टर में आएगा एनीवेज। और मई चौबीस में इन लोग ने इसके ऊपर और विस्तार में बोला whether it is in the form of cash, kind, anything. In short ये पॉइंट इन दिनों बहुत लाइमलाइट में है। एनीवेज पॉइंट बहुत सिंपल है, लेकिन रियल लाइफ में इस पे आर्ग्यूमेंट बहुत होती थी ना, इससे बहुत क्लैरिटी आ गई है। जो बेनिफिट देता उसको ही बोला भाई तू टीडीएस काट।
सी इतना गवर्नमेंट सीरियस क्यों रही मालूम है? क्योंकि रियल लाइफ में लोग ये सब चीज़ दिखाते ही नहीं है। और तुमको लग रहा है इस छोटी मोटी चीज़ का क्या है, डॉक्टर तो पेशेंट से मेन फीस कमाता है, उसको कोई फ्री सैंपल्स मिल गया दवाई, उस पर कौन सी बड़ी बात है। अरे कितने लोग को ये एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा के नाम पे बहुत मिलता है, और वो चीज़ के लिए भी लॉ बोलता है कि उस पर भी टैक्स भरो, लेकिन बिजनेसमैन टैक्स नहीं भरेगा तो जो देता है उसको बोला टीडीएस ही काट के दे। अब वो टीडीएस कैसे काटेगा मत सोचो, जैसे सिंगापुर का टिकट मिला है तो उसमें टीडीएस कैसे काटेगा। अरे किसी को पैसा दूं तो कम दे दूंगा टीडीएस काटने के लिए, लेकिन कोई वस्तु दूं तो टीडीएस कैसे कटेगा। तो प्लीज एक बार इससे मत सोचो ना, अगर मैं भी बात करना चालू करूंगा ना तो अचानक किधर कौन सी दुनिया में चले जाएंगे। अभी खाली एक फील ले लो कि इसके ऊपर टीडीएस जैसा भी आता है, सर बाद में पढ़ाएंगे ना यार। इन शॉर्ट अभी इसको खत्म करते हैं, जीपी हो गया, फीस हो गया, थर्ड गिफ्ट बोलो, बेनिफिट बोलो, परक्यूजिट बोलो, anything which arises in the course of business और प्रोफेशन। चौथा पॉइंट सुनना, cash compensatory support, duty drawback, sale of import licence. एक ही है पूरा चौथा पॉइंट। क्या बोला बताओ, एक बार में याद करने आना चाहिए। Cash compensatory support, duty drawback, sale of import licence, sale of import licence. तो सी इसका मतलब क्या है देखो, हाँ। पहले विजुअल इफेक्ट लो, इसका विजुअल 9 पॉइंट्स लिखा हुआ दिख रहा है, एक सेकंड हाँ। ओके सी ये देखो सेक्शन 28 के 9 पॉइंट्स में से एक ये हो गया, दूसरा ये हो गया, तीसरा ये हो गया ना। चौथा देखो क्या, look here, cash compensatory support, hmm, duty drawback, sale of import licence. तो सी ये क्या था, कैश कॉम्पेंसेटरी सपोर्ट। ये सिंपल लैंग्वेज में क्या है, गवर्नमेंट से सब्सिडी मिली है, गवर्नमेंट से सब्सिडी मिली है। अब सब्सिडी सुनते ही तुरंत माइंड में आना चाहिए अरे सब्सिडी इधर कैसे आ गया, आपने तो बताया था सब्सिडी गवर्नमेंट से मिलती तो एसेट की कॉस्ट में से कम करते, याद है सेक्शन 43(1, ये एसेट की कॉस्ट में सब्सिडी माइनस करते, फिर कटी हुई कॉस्ट को ब्लॉक में डाल के डेप्रिसिएशन लेते। लेकिन वो एसेट खरीदने के लिए सब्सिडी मिली होगी तो ना। सब्सिडी बहुत तरह की होती है, जैसे सुनो पावर सब्सिडी, पावर सब्सिडी में क्या होता है मालूम है, मान लो मैं किसी बैकवर्ड एरिया में इंडस्ट्री डाल रहा हूँ तो गवर्नमेंट को अच्छा लग रहा है यार बैकवर्ड एरिया में कोई आ रहा है तो इंडिया की तरक्की हो रही है। तो गवर्नमेंट क्या होती है मालूम है, इधर तेरा जो भी बिजली का बिल आएगा ना 1/3 हम लोग देंगे।
तेरा जो भी बिजली का बिल आया उसका वन थर्ड हम लोग देंगे। तो वन थर्ड गवर्नमेंट दे रही है, मतलब गवर्नमेंट सपोर्ट कर रही है ना। और बिजली का bill is a power subsidy. मेरे को बता इसका पूरा इफेक्ट बताओ ना। मेरा जो बिजली का बिल आएगा, गवर्नमेंट ने मुझे वादा किया है कि वन थर्ड हम देंगे। इसको आगे लो सीरियस से, तो इसका इफेक्ट कैसे आएगा? पहले मेरा जो भी बिजली का बिल आएगा तो वो मुझे इधर देखो ना, स्क्रीन पर देखो, इधर माइनस करना पड़ेगा। क्या इलेक्ट्रिसिटी बिल किधर माइनस होता है? इलेक्ट्रिसिटी बिल सेक्शन 37(1 में। लेकिन गवर्नमेंट ने वादे के अनुसार क्या किया, वन थर्ड गवर्नमेंट ने दिया, तो जो गवर्नमेंट से वन थर्ड मिला ना, ऊपर इनकम में ये देखो ऐड हो जाएगा सेक्शन 28 में। अरे इफेक्ट बता रहा हूं, और बराबर ऊपर ऐड ही होगा ना। इलेक्ट्रिसिटी बिल को हम लोग स्टेटमेंट में नीचे 37(1 में माइनस करते हैं ना, तो उसके लिए गवर्नमेंट से कुछ पैसा मिला तो इनकम में ऐड भी होगा। और इसको ऐसा क्यों बोलते हैं? कैश कॉम्पेंसेटरी सपोर्ट, मतलब मेरे बिजली के बिल के लिए गवर्नमेंट ने वन थर्ड जितना कैश दिया, कैश मतलब लिटरली कैश नहीं, पैसे दिए। और कॉम्पेंसेटरी क्यों बोलते हैं? क्यों गवर्नमेंट बोलती है भाई तू बैकवर्ड एरिया में आके इतनी तकलीफ ले रहा है तो हम तुझे कॉम्पेंसेट करते उसके लिए। अरे अपने को कुछ तकलीफ होता है तो कॉम्पेंसेट करता है ना कोई यार। मेरे को तो बैकवर्ड एरिया में धंधा डालना मतलब तकलीफ वाला काम क्या है, है ही ना। अपने भी लेके देख, इधर मैं अपने घर के बाजू में क्लास व्लास खोल के बैठा हूँ, मजा आ रहा है मेरे को। ये अगर गांव खेड़े में जाके बेचारा मैं लेक्चर लेता रहा हूँ तो बैकवर्ड एरिया में तकलीफ हो रही है मुझे यार, लेकिन बैकवर्ड एरिया के बच्चों को एजुकेशन मिल रहा है, इट इज गुड। तो गवर्नमेंट बोलती है कि सी बात कोचिंग क्लास का नहीं, ऐसी जनरल बात बोल रहा हूँ कि बैकवर्ड एरिया में तू जाके तकलीफ उठा रहा है ना, तो हम तेरे को कॉम्पेंसेट करेंगे कि तेरा बिजली का बिल वन थर्ड हम दे देंगे। अरे मैं कॉम्पेंसेटरी वर्ड का फीलिंग देना चाह रहा हूँ। फुल फॉर्म बोलना क्या था इसका? कैश कॉम्पेंसेटरी सपोर्ट। और सपोर्ट तो महसूस हुआ ही ना, गवर्नमेंट ने सपोर्ट किया अपने को। लेकिन सुनो, कोई बोले कोई और सपोर्ट किया तो, तो भी चलेगा। एक्ट में ऐसा थोड़ी गवर्नमेंट वर्ड लिखा है, क्या लिखा है? Cash compensatory support. But usually government की तरफ से ये सब आता है, बट बाय चांस कोई बोले नहीं गवर्नमेंट के अलावा कोई और सपोर्ट किया तो भी आएगा। पॉइंट इज व्हाट, तू तेरा बिजली का बिल इधर माइनस करता है तो डिडक्शन लेता है, तो वन थर्ड या फिर एक चौथाई या फिर आधा अमाउंट कोई दे देता है तो इनकम में ऐड भी करने का।
तो that is cash compensatory support. उसी एग्जाम में कई बार ऐसा भी आता है ट्रांसपोर्ट सब्सिडी, तो मतलब क्या, मेरा जो भी ट्रांसपोर्टेशन का कॉस्ट है उसमें थोड़ा बहुत गवर्नमेंट मदद करती है, उसका इफेक्ट बताओ, स्टेटमेंट में इफेक्ट बताओ। पहले ट्रांसपोर्टेशन की कॉस्ट को हम लोग खर्चा दिखाते, अरे ट्रांसपोर्टेशन का कोई सेक्शन नहीं था। अरे ऐसे तो दुनिया में हजारों खर्चे होते हैं, हर खर्चे का थोड़ी ना सेक्शन है, जिसका कोई नहीं उसका थर्टी सेवन वन। तो ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा थर्टी सेवन वन में माइनस होता है ना, तो उसके लिए गवर्नमेंट कुछ पैसा दी तो ऐड हो जाएगा। फिर इंटरेस्ट सब्सिडी भी होता है। अरे इंटरेस्ट सब्सिडी मतलब मैं कर्ज में डूबा हुआ हूँ और ब्याज भर भर के मेरी जान निकल गई, तो उस ब्याज के लिए भी गवर्नमेंट सपोर्ट करती है। तो मेरे को बताओ, पहले इंटरेस्ट का डिडक्शन हम लोग लेते हैं ना अंडर सेक्शन थर्टी सिक्स वन, रिवाइज करने वालों को मालूम होगा सीबा एफ आर में आई था इंटरेस्ट, तो इंटरेस्ट हम लोग खर्चा दिखाते हैं ना, लेकिन अगर उसके लिए गवर्नमेंट को थोड़ा बहुत पैसा दे के सपोर्ट करती है तो इनकम में ऐड करना चाहिए। अरे मैं तुमको एग्जाम्पल्स दे रहा हूँ बहुत सारे, तुम लोग पता है मैंने क्या क्या एग्जाम्पल दे दिए, power subsidy, transport subsidy, interest subsidy. मेरे हर एग्जाम्पल में कोई रेवेन्यू खर्चों का माहौल बना, रेवेन्यू। लेकिन अगर मशीन खरीदने का सब्सिडी है ना, तो, तो मशीन की कॉस्ट में से काट डालो और मशीन की कटी हुई कॉस्ट ब्लॉक में डालो, फिर उस ब्लॉक पे डेप्रिसिएशन आता है। इन शॉर्ट सब्सिडी का मन में चार्ट बना दो ना, सब्सिडी दो टाइप की होती है, एक एसेट खरीदने वाला कैपिटल इन नेचर और एक revenue in nature. Revenue in nature वाला सेक्शन ट्वेंटी एट में इधर ऐड होता है, ये देखो देखो इधर किधर इधर। लेकिन जो कैपिटल इन नेचर है एसेट के लिए मिलता है, वो एसेट की कॉस्ट में से कम हो जाता है। ये सब इसके ऊपर भाषण चल रहा है, किस पे? कैश कॉम्पेंसेटरी सपोर्ट, वर्ड याद रखना, ओके। फिर ड्यूटी ड्रॉबैक, सुनो ड्यूटी ड्रॉबैक क्या होता है, देखो ना इधर देखो, कस्टम ड्यूटी मालूम है क्या होता है? क्या होता है? अरे हम लोग कुछ इंपोर्ट करते हैं तो उस पर कस्टम ड्यूटी लगता है ना, तो मान लो ये देखो, ये देखो रॉ मटेरियल है एक, मान लो कुछ रॉ मटेरियल है, ये रॉ मटेरियल मैं चाइना से मंगवाता हूँ, तो जब मैं इंपोर्ट करता हूँ तो मुझे कस्टम ड्यूटी भरना पड़ता है। लेकिन पता है सुन क्या हुआ, ये रॉ मटेरियल को मैंने ये देखो कुछ कुछ करके एक फिनिश प्रोडक्ट बना दिया और ये फिनिश प्रोडक्ट को मैं एक्सपोर्ट करूंगा। तो अगर मैं ये चीज़ एक्सपोर्ट करूंगा ना, तो मुझे इस रॉ मटेरियल पे जो कस्टम ड्यूटी भरनी पड़ी थी रिफंड आ जाएगी, उसको बोलते हैं ड्यूटी ड्रॉबैक। तो सुनिए, सुनिए मेरा रॉ मटेरियल था, ये मेरा फिनिश प्रोडक्ट, ओके। तो रॉ मटेरियल तो मैंने चाइना से मंगा के इंपोर्ट ड्यूटी भरा था उसका, तो भरा हुआ याद रखना भूलना, ये ड्राइंग में देख लो नहीं, देखो असेसी ने कस्टम ड्यूटी भरा था किसको? गवर्नमेंट को। लेकिन ये कब? उसने जब रॉ मटेरियल इंपोर्ट किए थे। लेकिन पता है उसने जो रॉ मटेरियल इंपोर्ट किए ना, उसी रॉ मटेरियल से उसने फिनिश गुड्स बनाए, और बनाए तो बनाए, उसको उसने एक्सपोर्ट किया। गवर्नमेंट खुशी किया, अरे पागल एक्सपोर्ट किया तूने यार, तूने तो खुश कर दिया हमको, फॉरेन करेंसी इंडिया में आ रहा है, चल जा, ये देख चल जा मतलब तूने जो भी हमको, ये देख स्क्रीन पर ड्यूटी भरी थी वापस ले जा, वापस ले जा मतलब ड्रॉ बैक। अरे हिंदी को इंग्लिश में ट्रांसलेट, वापस ले जा, ड्रॉ बैक। अरे तो इसको बोलते हैं ड्रॉबैक हो गया। लेकिन ये कब मिलता है हमें? जब हमने एक्सपोर्ट किया होता है। तो, तो जो भी एक्सपोर्टर होते हैं ना, तो इनको इनकेस उन लोग को रॉ मटेरियल में कोई इंपोर्ट ड्यूटी वगैरह भरनी पड़ी थी, वो ड्यूटी रिफंड हो जाती है। अब कितने लोग बोलते हैं रिफंड ही करना है तो मांगते ही क्यों है? अरे मांगना तो पड़ेगा, क्योंकि रॉ मटेरियल पे इंपोर्ट ड्यूटी भरा है। अब क्या पता रॉ मटेरियल का जो फिनिश गुड्स है इंडिया में बेचा तो वो तो रॉ मटेरियल फिनिश गुड्स बनेगा, एक्सपोर्ट होगा, तब जाके ड्रॉबैक होता है। मेरे को इसका इफेक्ट बताओ ना, ये देखो, ये जल्दी देख, जब असेसी ने ड्यूटी भरी थी गवर्नमेंट को, तो उसका इफेक्ट क्या आया था? अरे देखना ऊपर माइनस हुआ था। अरे जब ड्यूटी पे करते डिडक्शन मिलता है, कस्टम ड्यूटी डिडक्शन मिलता है ना, इधर सेक्शन नहीं था लेकिन थर्टी सेवन वन। अरे कस्टम ड्यूटी खर्चा है, डिडक्शन मिलता है, उसका कोई सेक्शन नहीं है, बट थर्टी सेवन में मिलता है। लेकिन ये तो ड्यूटी भरते टाइम, लेकिन वही ड्यूटी भरी हुई अगर स्क्रीन पर देखो वापस आ गया, मतलब ड्रॉ बैक हो गया, तो इनकम में भी add back under section 28, तो ये ड्यूटी ड्रॉबैक हो गया। फिर सुनो जल्दी, sale of import licence, sale of import licence, पता है, ये देखो जल्दी जल्दी देखो, मुझे अगर कोई रॉ मटेरियल इंपोर्ट करने हैं तो उसका लाइसेंस चाहिए। से गवर्नमेंट एक्सपोर्ट इजीली करने देती है क्योंकि फॉरेन करेंसी आता है ना, इंपोर्ट करने के लिए गवर्नमेंट सौ नाटक करती है, गवर्नमेंट को इंपोर्ट पसंद ही नहीं है। अरे इंपोर्ट करना मतलब हम लोग क्या है, कंट्री का डेट बढ़ा देना पड़ेगा दूसरे कंट्री को, और इंपोर्ट से होता है ना बैलेंस ऑफ पेमेंट वगैरह बिगड़ता है। गवर्नमेंट एक्सपोर्ट को बढ़ावा देती है, इंपोर्ट को रेस्ट्रिक्ट करती है, लेकिन फिर भी गवर्नमेंट इंपोर्ट की मनाही तो नहीं कर सकती है। कई बार है ना कोई कोई चीज़ के रॉ मटेरियल अपने को चाइना से खरीदने ही पड़ते हैं, हर चीज़ की भारत में सुविधा नहीं है, तो कभी-कभी मजबूरन इंपोर्ट करना पड़ता है। लेकिन लॉ ने क्या करो, लेकिन तुमको लाइसेंस लेना पड़ेगा। ये लाइसेंस कहाँ मिलता है? चर्च गेट में ऑफिस है उनकी, कुछ फॉर्म वॉर्म भर के लाइसेंस लेना पड़ता है। तो मान लो मैंने रॉ मटेरियल इंपोर्ट करने का लाइसेंस बनवाया और लाइसेंस के पीछे कुछ कॉस्ट इंकर किया, पहले इसका इफेक्ट बताओ। चलो, cost of licence to import raw material.
अरे मैंने लाइसेंस खरीदा है, लाइसेंस की कॉस्ट, ये लाइसेंस क्यों खरीदा है? टू इंपोर्ट रॉ मटेरियल। तो कोई कोई लोग क्या सर ये तो एसेट हो गया, एसेट नहीं है, इसको नॉर्मल रेवेन्यू एक्सपेंडिचर माइनस समझ के माइनस करना पड़ता है। बताऊंगा क्यों, इसको नॉर्मल रेवेन्यू एक्सपेंडिचर समझ के माइनस करते, किसको? लाइसेंस की कॉस्ट को। क्यों मालूम है? क्योंकि अपने को जो गुड्स इंपोर्ट करने का लाइसेंस मिलता है ना, उसका लाइफ अराउंड अठारह महीना होता है। अठारह महीना तुमको याद नहीं करना है, मैं तुमको एक्स्ट्रा जनरल नॉलेज दे रहा हूं कि गुड्स इंपोर्ट करने का लाइसेंस है ना, अठारह महीने इतना ही मिलता है। कभी भी इन लोग ऐसा नहीं बोलते चल तूने लाइसेंस ले लिया ना, दस साल बिंदास इंपोर्ट कर। अरे गवर्नमेंट रो रो के इंपोर्ट करने को बोलती है, इतना दिल खोल के नहीं बोलते चलो बिंदास इंपोर्ट करो। अरे गवर्नमेंट भी है ना रेस्ट्रिक्टेड मोड में कि देख तेरे को रॉ मटेरियल चाइना से मंगाने का लाइसेंस तो दिया है, लेकिन अट्ठारह महीने तक चलेगा फिर एक्सपायर। अरे मतलब अट्ठारह महीना इज एज गुड एज एक साल, और जो लाइसेंस का वैलिडिटी एक साल है तो उसको तो एक ही साल में राइट ऑफ कर दो एज अ रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। हाँ आज, आज अगर ऐसा लाइसेंस होता ना, एक बार लाइसेंस बनवा लिया दस साल की छुट्टी, तब बोलेंगे दस साल का बेनिफिट मिला, then it is capital in nature, then it is an intangible asset, twenty five percent depreciation. अरे लाइसेंसेस आर इंटेंजिबल ना, अरे लाइसेंस इज अ परमिशन, कोई वस्तु थोड़ी है, इट्स अ परमिशन, भले रिटर्न परमिशन होगा बट वो इंटेंजिबल एसेट है, तो डेप्रिसिएशन लेता कब? अगर ऐसे लाइसेंस दस दस बीस बीस साल के मिलते तो। लेकिन गवर्नमेंट कोई पागल है इंपोर्ट करने के लिए बोले चल दस साल का, दस साल क्यों? गवर्नमेंट तो चाहती नहीं कि कोई इंपोर्ट करे, लेकिन कोई मजबूरी वाला व्यक्ति आता है तो उसको लाइसेंस देना पड़ता है, लेकिन मैक्सिमम अठारह महीने का होता है। अरे अठारह महीने का एक्ट में नहीं लिखा है, लेकिन नॉलेज दूंगा तो मैं कन्विंस कर पाऊंगा ना कि ओ इतना छोटे पीरियड का लाइसेंस होता है तो इसका नेचर रेवेन्यू हो गया। अरे तो क्या इफेक्ट आएगा बताओ? लाइसेंस की कॉस्ट, ये कौन सा लाइसेंस मालूम है? गुड्स रॉ मटेरियल इंपोर्ट करने वाला। टेलीकॉम लाइसेंस तो मत चले जा, टेलीकॉम लाइसेंस तो अलग था, उसकी तो लंबी लाइफ होती है, उसको तो थर्टी फाइव ए बी बी में इक्वल इंस्टॉलमेंट लेते हैं, वो एक एसेट का नेचर था क्योंकि उसका लाइफ लॉन्ग होता है। ये लाइसेंस क्यों मिला है? गुड्स इंपोर्ट करने का। I am talking about precisely import licenses. एक सेकंड, किसी का डाउट है?
सी अठारह महीना है, अभी इसमें इतना मतलब अठारह है ना, एक साल से तो ज़्यादा है ना। सी अभी लॉ ऐसा थोड़ी गिनने बैठेगा, अठारह महीना है तो उसको डेढ़ साल में। सी अगर कोई चीज़ बड़ी होती है तो हम लोग सीरियस ही रहते हैं। ये छोटी है ना, अठारह महीना is as good as one year. नहीं तो गवर्नमेंट अभी इतना सी लॉ कॉम्प्लिकेट नहीं करना चाहता ना अपने आप को। लॉ बोलेगा अस्सी अठारह महीना तो ये इंपोर्ट का जो डिपार्टमेंट है इन लोग का करंटली लॉ है, कल को वो छः महीने के लिए लाइसेंस देंगे, नौ महीने के लिए, तो गवर्नमेंट क्या बोलती है, इसको हम रेवेन्यू ही ट्रीट करेंगे, चाहे वो छः महीने का लाइसेंस हो कि अठारह महीने का। अपने एग्जैक्टली थोड़ी ना देखते हो किसी का life, on an average it is like one year, और वो तो केस टू केस बेसिस होता है। अब किसी को लाइसेंस खाली आठ महीने का मिला हो तो अब गवर्नमेंट क्या आदमी देख के रूल बनाएगी? लॉ बनाते टाइम गवर्नमेंट क्या सोचते हैं, हमको ज़्यादा कॉम्प्लिकेट नहीं करना है, खाली इतना फील ले लो कि अराउंड अठारह महीने का होता है, तो अठारह महीना, छः महीना, सात महीने, अराउंड लाइक वन ईयर, मतलब ब्रॉडली उसको वन ईयर जैसा ही गिन लो। ये अठारह महीना में तुमको क्यों बोलना पड़ रहा है, मतलब ताकि मैं बच्चों को कन्विंस कर पाऊँ कि बच्चों ये कैपिटल एक्सपेंडिचर नहीं होता है, ये शॉर्ट पीरियड का लाइसेंस होता है, that's why it is revenue in nature. अरे तो वो हिसाब से उसका डिडक्शन मिलेगा। तो सुनो, इंपोर्ट लाइसेंस अभी भी खत्म नहीं हुआ है। इंपोर्ट लाइसेंस का जो एक्सपेंस हुआ था मेरा, हम्म, उसका मुझे डिडक्शन मिल गया। लेकिन अब सुनो, मैंने लाइसेंस अठारह महीने के लिए ले तो लिया, लेकिन मुझे खाली है ना सुनो, एक ही बार इंपोर्ट करना था कुछ चाइना से, अब मुझे वो लाइसेंस की ज़रूरत नहीं है। अरे मेरा तो एक ट्रांजैक्शन ही करना था मुझे, लेकिन वो मेरा अभी लाइसेंस का ज़रूरत ही नहीं है, तो मैं किसी को बेच सकता हूँ। अभी वो लाइसेंस वैलिड है, मान लो अठारह महीने, अभी दो चार महीने हुए, तो मैं किसी को बेच सकता हूँ। तो बेच के ये देख पैसा आएगा तो इनकम में ऊपर देख, ऊपर देख, ऐड हो जाएगा। ये चीज स्क्रीन पर देखो क्या लिखी है, सेल ऑफ इंपोर्ट लाइसेंस, ये चीज कानून में दी है। तुम लोग देखा मेरा स्टाइल, मैं डायरेक्टली ये देखो ना, डायरेक्टली ऐड वाला इफेक्ट नहीं बताया, पहले माइनस वाला इफेक्ट बताया, तो ऐड ऑटोमेटिकली कन्विंस हो जाता है। उसी पहले मेरा फीलिंग समझो, मैं बच्चों को प्रूव करना चाहता था कि भाई इंपोर्ट लाइसेंस को इतना बड़ा कोई कैपिटल एक्सपेंडिचर एसेट जैसा मत गिनो, क्योंकि एक गुड्स वुड्स इंपोर्ट करने का लाइसेंस है ना, गवर्नमेंट रो रो के देती है, मतलब दस बीस साल का देती भी नहीं है। अराउंड अठारह महीना is as good as one year, और जो चीज़ वन ईयर की वैलिडिटी वाला है तो उसको रेवेन्यू खर्चा मान के माइनस कर दो। लेकिन माइनस तो कब करेंगे, जब वो खर्चा इंकर हुआ है। लेकिन वही लाइसेंस को अगर बेच के रोकड़ी हो गया तो, तो रोकड़ी हो गया तो ऊपर ऐड हो जाता है।
पता है ये पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तुम लोग ने तो दुनिया देखी नहीं है ना, लेकिन मैंने तो सम्स देखे हुए बहुत बार देखा है क्वेश्चन में लोग ये पॉइंट डाल देते हैं, और पता है कैसे डालते हैं? इंपोर्ट एंटाइटलमेंट्स डालते हैं। अपने नोट्स में तुमको ना इंपोर्ट लाइसेंस लिखा हुआ मिलेगा, sale of import licence. Exam में लोग ऐसा डालते हैं इंपोर्ट एंटाइटलमेंट्स। ये क्यों बताया ना, क्योंकि इसको लेके भी कोई कोई लोग ने डाउट पूछा है, सर ये तो इंपोर्ट एंटाइटल, आपने तो इंपोर्ट लाइसेंस बताया था। अब ऐसे भी बच्चे डाउट पूछते हैं, अरे समझना यार, entitled means I have right to import, it's licence only ना यार। बट ठीक है, बच्चों ने डाउट पूछा, इससे मैं पढ़ाते टाइम ही एक्सप्लोर करके बता देता हूँ पॉइंट सब। तो बताइए तीन चीज क्या थी? जो बच्चा ध्यान से पढ़ता उसने नोटिस किया होगा कि तीनों चीज का मेरा पढ़ाने का पैटर्न क्या था मालूम है? पहले उसका नीचे वाला इफेक्ट बताया, तब ऊपर वाला, और नीचे वाला कन्विंस हुआ तो ऊपर तो ऐड होना ही है। बताओ कैसी मेरी स्टाइल बताओ, रिपीट करो। कैश कॉम्पेंसेटरी सपोर्ट में बोला था मेरे बिजली का बिल का वन थर्ड गवर्नमेंट देती है, तो बिजली का बिल ये देखो माइनस होता है तो वन थर्ड गवर्नमेंट देती है तो ऐड होता है। फिर ड्यूटी ड्रॉबैक में बताया था, ड्यूटी जब भरते हैं तो माइनस करते हैं, देखो तो मिल गया वापस तो ऐड भी करेंगे। फिर इंपोर्ट लाइसेंस भी जब लाइसेंस बनवाते हैं खर्चा होता है तो ये देखो माइनस होता है, और कल को लाइसेंस बेच के रोकड़ी हो गया तो ऊपर ऐड भी होता है। बाय the way licence बेच सकते हो ओपन मार्केट में, मतलब आज मुझे इंपोर्ट नहीं करना तो मैं किसी दूसरे पर्सन को दे सकता हूँ, तो पैसा मिला तो इनकम में ऐड। पता है ये तीनों चीज़ें ना यूजुअली एक्सपोर्टर लोग के धंधे में ज़्यादा कॉमन है। Cash compensatory support, subsidies government exporter लोग को भी देती है, duty drawbacks, sale of import licence, जो एक्सपोर्ट करता है उसको थोड़ा बहुत रॉ मटेरियल का भी इंपोर्ट भी करना पड़ता होगा, तो इंपोर्ट लाइसेंस, तो ये सब चीज़ें हैं ना। सुनो, एक्ट में ऐसा लिखा एक्सपोर्ट इंसेंटिव्स, एक जनरल नाम ही दे दिया export incentives like cash compensatory support, duty drawback, sale of import licence. In short ये सब पढ़ के करना क्या बताओ, ये सब का अल्टीमेटली क्या करना है बताओ, बच्चे के दिमाग में आना चाहिए क्या करना है। करना कुछ नहीं है। क्वेश्चन में अगर सुनो, क्वेश्चन में अगर ये लोग बोल, क्वेश्चन में अगर ये लोग दिखे तो क्या करने का, बस इनकम में ऐड कर देने का। सी, ये सबसे हम लोग परिचय करके क्यों रख रहे हैं, ताकि क्वेश्चन में दिखे, देखते मारो ये तो सेक्शन 28 वाला है, ये तो बिजनेस की इनकम में जुड़ेगा। ये नॉलेज तुमको सब में जब काम आएगा तब लगे शिट यार थियरी तगड़ा होना चाहिए यार, सम तो कुछ नहीं है, सम हजार होते, थियरी एक ही होती है। थियरी जिसकी स्ट्रांग है ना उसको हजार सम करने का जरूरत भी नहीं है, एक आध सम में जजमेंट आ जाता है। अरे हम लोग ऐसे ही करते थे, हम लोग जो स्टूडेंट थे ना थियरी एकदम स्ट्रांग करने का सोचते थे, सम तो क्या एक आध देखा हो गया। लेकिन आजकल के बच्चे क्या मालूम है, सर हम लोग को प्रॉब्लम्स दो ना, प्रॉब्लम्स दो ना, कोई प्रॉब्लम क्वेश्चन बैंक, ये बैंक, मतलब प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए मरते रहते। करो, it is a good thing to practice sums, but then your mentality should be theory strong हो गया ना, कॉन्सेप्ट स्ट्रांग हो गया ना, तो एक आध सम में भी काम हो जाता है। बट सी, तो बात कंटिन्यू करनी है तो लोग क्या करते हैं, थियरी ऊपर ऊपर से देखते हैं, उनको क्या लगता है सम ज्यादा कर दूं, तो पागल आदमी है ना यार। सम तो क्या 20 करेगा, 25 और 21वां सम नया लगेगा। तो नया कब नहीं लगेगा, जब थियरी इतनी स्ट्रांग होनी चाहिए, मुंह पे एक एक चीज रट्टा हो और कॉन्सेप्चुअली भी समझना चाहिए। तो बाद में क्या एक आध सम इनफ है। बोलते हैं अंदर से इंसान जबरदस्त स्ट्रांग होता है ना, तो बाद में लाइफ की कोई भी तकलीफ है उसको हैंडल कर पाता है, तो वो थियरी से होता है अपना। इसीलिए तो मैं रोज पीछे लगा रहता हूँ यार, थियरी रट डालो। मैं अपने पास्ट एक्सपीरियंस बता रहा हूँ, कितनी बार बच्चे ना पेपर में कोई गुफ अप करके आते हैं ना, तो मुझे उसको बताना पड़ता देख थियरी में ये वाला पॉइंट था ना, तो इससे समझना चाहिए ना। लेकिन उन लोग क्या है, थोड़ा भी ट्विस्ट करके आता है ना, बस अप्लाई नहीं कर पाते वो टाइम। इन शॉर्ट थियरी रट। लास्ट क्या पढ़ा है मैंने, ये देख स्क्रीन पर जादू होगा, क्या पढ़ा है बता। Cash compensatory support, duty drawback, sale of import licence. जाला, ये 3 पॉइंट जाला, जाला मतलब हो गया 4 पॉइंट हो गए कुल, 1 2 3 4, टोटल कितने पॉइंट है, 9 पॉइंट्स की थियरी है। सेक्शन 28 चल रहा है। हाँ तो सुनो पांचवा पॉइंट, लुक, लुको ना, लुको इधर, लुको मतलब देखो ये रहा पांचवा point is something about partner and partnership firm. मैं जो बता रहा हूं देखते जाओ, फिर बाद में तुमको लगे ओ सेक्शन 28 का अगला पॉइंट ये है। थोड़ी देर तक स्क्रीन पर जो दिख रहा है वो समझते जाओ। लुक, मेरे को बताओ एक पार्टनर को, एक सेकेंड, एक पार्टनर को फर्म से क्या-क्या मिलता है बताओ ना। एक पार्टनर को फर्म से क्या मिलता है? एक तो पार्टनर है तो प्रॉफिट का शेयर तो मिलेगा ही, प्लस अगर वो वर्किंग पार्टनर है तो उसको सैलरी मिलेगा, एक्टिव पार्टनर, हाँ, और कैपिटल कंट्रीब्यूशन पे इंटरेस्ट। अरे ये 3 फेमस चीज हर पार्टनर को मिलती है, गिनाओ। Share in net profit, Salary for being an active partner and interest on partners capital. तो मुझे क्या करना है ना, इन सब चीजों का इफेक्ट बताना तुम लोग को। तो सुनो, इफेक्ट बताने के पहले तुम लोग को एक बात मालूम है, इनकम टैक्स की नजरों में फर्म और पार्टनर्स आर सेपरेट एंटिटी, उनका रिटर्न ही अलग फाइल होता है। से आज मैं सोल ट्रेडिंग में धंधा करता हूं तो एक ही रिटर्न फाइल करना पड़ता है, लेकिन फर्म बना दिया ना तो फर्म का अलग रिटर्न जाता है और हर पार्टनर को अपना अलग से रिटर्न भरना पड़ता है। सुनते रहना, एक एक वर्ड सुनना, एक एक वर्ड। तो सी इधर मैंने कैसे बनाया देखो, पार्टनरशिप फर्म का अलग से कंप्यूटेशन हो रहा है। ये क्या है, ये, ये क्या चीज है? Statement of income from business. फिर पार्टनर का भी अलग से कंप्यूटेशन हो रहा है, ये भी statement of income from business है। तो पहले तो दो अलग स्टेटमेंट में फील करो कि हाँ बराबर है ना, फर्म का सेपरेट रिटर्न फाइल होता है, पार्टनर का अलग, ये क्लियर है। अब मुझे एक एक का इफेक्ट बताओ। सुनो, सैलरी एंड इंटरेस्ट प्लीज देख, फर्म के लिए खर्चा है, फर्म के लिए क्या हो रहा है, पैसा जा रहा है। तो ये देखो, देखो फर्म उसको माइनस करेगी, किसको, सैलरी और इंटरेस्ट को। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पहले बता देता हूं। तो क्या बोला, सैलरी और इंटरेस्ट फर्म के लिए खर्चा है तो फर्म उसको माइनस करेगी, और माइनस करने भी मिलता है। मेरे को बताओ ये क्यों डिडक्शन की फॉर्म में अलाउड है? सी, जबकि देखना तो फर्म ने तो पार्टनर को ही दिया है। अरे पार्टनर तो मालिक है धंधे का, मालिक ही पैसा उठा रहा है तो थोड़ी ना खर्चा होता है। पहले ये बात मानो, मालिक पैसा उठाता है तो खर्चा थोड़ी होता है। लेकिन सी लॉ की नजरों में फर्म सेपरेट है, पार्टनर सेपरेट है, तो फर्म अगर पार्टनर को भी कुछ देती है ना तो उसको खर्चा माना जाता है। जबकि सुनने में लगता है पार्टनर तो ओनर ही तो है, अरे ठीक है ना, लेकिन कानून की नजरों में एंटिटीज अलग है, तो फर्म का पार्टनर को भी देना फर्म के लिए खर्चा है। लेकिन सुनो, ये फर्म माइनस तो कर सकती है, देख तो सही क्या माइनस कर सकती है, सैलरी और interest, but it is subject to limit under section 40 छोटा बी, 40 छोटा बी, छोटा भीम नहीं, छोटा बी, छोटा बी, एक लिमिट तक अलाउड है। और लिमिट विमिट रखनी पड़े क्योंकि कहीं ना कहीं ये खर्चा है ना अंदर ही अंदर का है, कि फर्म नहीं पार्टनर को दिया, पार्टनर तो मालिक ही है, तो उसकी लिमिट वगैरह क्या है उसके ऊपर अभी बात नहीं कर रहा हूं मैं, बाद में पढ़ाऊंगा। अभी खाली ऊपर ऊपर से ज्ञान रखो कि हाँ फर्म के लिए सैलरी और इंटरेस्ट एक्सपेंडिचर है तो फर्म माइनस करेगा, लेकिन एक लिमिट तक माइनस करने मिलता है, लिमिट गिवन इन सेक्शन 40 छोटा बी, और वो लिमिट क्या है सर बाद में पढ़ाएंगे। ओके, एक बार इतना लिखने तो फिर आगे बढ़ेगी बात। हाँ क्या लिखा हूं मैं?
एक सेकंड किधर गया, सैलरी और इंटरेस्ट। हाँ तो ये देखो मैं कैसे लिख रहा हूँ, ये देखो मैं माइनस साइन करना चाह रहा हूँ, मेरे को समझ पा रहे हो तुम लोग? ये देखो ये माइनस किया, minus sign, minus salary minus interest, ये देखो माइनस करने मिलेगा किसको, फर्म को, फर्म को खर्चा दिखाने मिलेगा ना। लेकिन इसके लिए मैंने क्या बोला था, this will be subject to limit under section forty B. एक सेकंड इधर नहीं लिखना है, लिमिट अंडर सेक्शन फोर्टी बी, फोर्टी छोटा बी। लेकिन अभी सुनो, सुनो इधर, ये तो फर्म माइनस करेगी, फर्म के लिए खर्चा है। अब पार्टनर बन के सोच, ये देखो स्क्रीन में, पार्टनर के लिए ये पैसा जा रहा है कि आ रहा है, आ रहा है, पार्टनर को मिल रहा है, क्या मिल रहा है, सैलरी मिल रहा है, इंटरेस्ट मिल रहा है। तो पार्टनर के नजरिए से वो चीज उसकी इनकम है, तो वो उसके स्टेटमेंट में ऐड होगा। ये देखो इधर, add salary receive from partnership firm, add interest receive from partnership firm. और ये जो ऐड होता है ना, सुनो, this is given under section 28। ये है सेक्शन 28 का अगला पॉइंट। कितना ऐड होगा, जितना फर्म माइनस की उतना पार्टनर ऐड करेगा। फर्म को माइनस करने मिल रहा है ना, ये देखना, फर्म को माइनस करने मिल रहा है ना, तो जितना फर्म माइनस करेगी उतना ही पार्टनर में ऐड करना पड़ेगा। और ऐड होगा इनकम फ्रॉम Business के हेड में। तुम लोग देखा मैंने कौन सा स्टेटमेंट बनाया है, इनकम फ्रॉम Business में ऐड होगा। तो अरे इधर भी डाउट आएगा, Business क्यों, पार्टनर को तो सैलरी मिली है, तो सैलरी तो इनकम फ्रॉम सैलरी में होती है। लेकिन सी इनकम फ्रॉम सैलरी वाली सैलरी कौन सी होती है, नौकरी करने वाली। जब हम किसी के नौकर होते हैं and there is a master servant employer employer relationship. लेकिन क्या पार्टनर फर्म में नौकर है? अरे पार्टनर तो खुद मालिक है। तुम लोगों को पता है पार्टनर वर्ड बना कैसे? ये देखो पार्ट ओनर, ये दो वर्ड को नजदीक लाओ, देखो part owner, part owner, part owner, part owner, part owner, part owner, partner.
अरे दो वर्ड नजदीक आके ज्वाइन हो रहे, ऐसा फील करो ना यार। पार्ट ओनर, तो part owner, part owner, partner कर पार्टनर बना ना, तो पार्टनर में पार्ट ओनर आ रहा है, अरे मतलब ओनर है वो, और ओनर को पैसा मिलता है थोड़ी ना इनकम फ्रॉम सैलरी होता है। सैलरी में तो बेचारे नौकर लोग नौकरी करके मजदूरी करके पगार कमाते वो होता है। तो सी ये भले सैलरी है but it comes under that income from business. तो सुनो, ये चीज बताने के लिए तो सेक्शन 28 में डाला इन लोग ने, ये तो पब्लिक तो क्या है, पागल है, इसको इनकम फ्रॉम सैलरी में डाल देती। लेकिन सेक्शन 28 क्या बोलता है, ये Business के हेड में टैक्सेबल होगा। तो ये देखो, इधर देखो मैं क्या कर रहा हूं, ये पार्टनर के स्टेटमेंट में इधर ऐड होगा क्या, सैलरी और इंटरेस्ट। ये देखो ऐड हो रहा है, देखो ऐड हो रहा है, ऐड, और ये ऐड होगा, ये किसने बोला है, नहीं ऐड करना चाहिए, कौन बोलता है, this is written in section 28। अरे ये देखा मैंने क्या हाईलाइट किया है, देखो फर्म के लिए 40 छोटा बी, पार्टनर के लिए सेक्शन 28। सुनो मैंने इसका इफेक्ट बता दिया, प्लीज देखो ऊपर स्क्रीन पर, ये दोनों चीज का इफेक्ट बता दिया। अब आया शेयर इन नेट प्रॉफिट का बारी। तो लुक ये देखो स्क्रीन पर देखो मैं क्या कर रहा हूं, ये स्टेटमेंट का जो फाइनल आंसर आता है, ये किसका स्टेटमेंट है, पार्टनरशिप फर्म का, इसका फाइनल आंसर नेट प्रॉफिट ही तो होता है। अरे स्टेटमेंट से एक तरह से हम लोग नेट प्रॉफिट ही निकाल रहे हैं, net profit as per tax, और इस नेट प्रॉफिट में फर्म को 30% टैक्स भरना पड़ता है। Every partnership firm has to pay 30% tax, और ये प्रॉफिट में हिस्सा मिला है पार्टनर को। तो देखो पार्टनर को हिस्सा मिला ना, तो पार्टनर के लिए वो पैसा आ रहा है शेयर, लेकिन पार्टनर वो अपने स्टेटमेंट में डैश करके दिखाएगा। देखा डैश, क्योंकि for partner it is exempt under section ten two A. और क्यों एग्जेम्प्ट है, क्योंकि जिस प्रॉफिट पे फर्म ने टैक्स भर दिया तो प्रॉफिट टैक्स हुआ है, और टैक्स हुआ प्रॉफिट में मुझे हिस्सा मिला तो मैं उस पर दोबारा क्यों टैक्स भरूं, तो दोबारा ना आए ना, इसके लिए सेक्शन खुला हुआ है टेन टू ए। अरे तो इंस्टॉल कंक्लूजन क्या है, प्रॉफिट पे तो फर्म टैक्स भरती है तीस टका, तो for partner it is exempt under section ten two A. तो ये देखो मैं इधर क्या दिखाऊंगा, देखो देखो ना इधर जल्दी किधर गया, ये देखो।
ये स्टेटमेंट का जो फाइनल आंसर है डैट इज नेट प्रॉफिट। और इस नेट प्रॉफिट पे क्या बोला, फर्म को बोल थर्टी परसेंट टैक्स आता है, और जब फर्म टैक्स भर देती है तो यही चीज पार्टनर के स्टेटमेंट में देखो, उसका एंट्री पास करूंगा शेयर इन नेट प्रॉफिट, लेकिन मेन चीज देख अमाउंट कॉलम में अमाउंट डाले कि डैश डैश, मतलब ये ट्वेंटी एट के नाम पे टैक्सेबल नहीं होगा। ये तो उल्टे का लॉ ने क्या बोला भाई, this will be exempt under section ten two A. तुम लोग देखा मैंने बातों बातों में ना इधर देख तीन सेक्शन से तुम्हारा परिचय करवा दिया, जबकि मेरे एजेंडा में सेक्शन ट्वेंटी एट था। तुम लोग भूल चुके हो, भटक मत जाओ। मैं तुमको क्या पढ़ा रहा हूं आज आके, मैं सेक्शन ट्वेंटी एट पढ़ा रहा हूं, सेक्शन ट्वेंटी एट पढ़ा रहा हूं। तो सेक्शन ट्वेंटी एट के हिसाब से तो सुनो, इधर देखो ना, मैं खाली इतना सा पढ़ा था तो भी चलता, अरे इतना पढ़ा था चल चलता ना, लेकिन इसमें तुमको इनकम्प्लीट नॉलेज मिलता। बच्चों को फुल नॉलेज देने के लिए मुझे बहुत सारी बात करनी पड़ी। अब इस सब पूरी बात वापस बताओ। पहले मेरे को सैलरी इंटरेस्ट का बताओ क्या होता है। सैलरी और इंटरेस्ट फर्म के लिए खर्चा है, फर्म माइनस करेगी, पार्टनर ऐड करेगा। क्या था देखो, सैलरी, ये टोन में बोलो, सैलरी और इंटरेस्ट फर्म माइनस करेगी, पार्टनर ऐड करेगा, लेकिन फर्म माइनस करेगी सब्जेक्ट टू फोर्टी छोटा बी का लिमिट, पार्टनर ऐड करेगा एज पर सेक्शन ट्वेंटी एट। फिर नेट प्रॉफिट पे फर्म टैक्स भरेगी, पार्टनर नहीं भरेगा, एग्जेम्प्ट अंडर सेक्शन टेन टू ए। इतना याद करो, नहीं तो आगे बात नहीं बढ़ने वाला। क्या था बताओ, ये देखो सैलरी और इंटरेस्ट बोलना भी सीखो ना, सैलरी और इंटरेस्ट फर्म माइनस करेगी क्योंकि उसके लिए खर्चा है, लेकिन subject to limit under section forty छोटा बी, लेकिन फर्म माइनस करेगी। और यही चीज पार्टनर ऐड करेगा अपनी इनकम में, इनकम फ्रॉम बिजनेस के हेड में एज पर सेक्शन ट्वेंटी एट, ये ट्वेंटी एट में लिखा है। एंड ऑब्वियसली जितना फर्म माइनस करेगा उतना ही पार्टनर में ऐड करेगा, और फर्म कितना माइनस करता है वो फोर्टी बी के टाइम पढ़ाऊंगा। फिर नेट प्रॉफिट के साथ क्या होता है, उस पर तो फर्म टैक्स भरेगी, पार्टनर नहीं भरेगा, एग्जेम्प्ट अंडर सेक्शन टेन टू ए। एक सेकंड उसका डाउट है।
एक एक सुनो सुनो, कोई कोई लोगों को डाउट क्या रहा है देखो, पार्टनर के लिए सेक्शन 28 कहाँ से? सी कोई कोई लोग सेक्शन 28 को नैरो नजर से देख रहे हैं। अरे सेक्शन 28 तो गुड्स वुड्स बेच रहा है, सर्विस वर्विस दे रहा है, धंधे में इनकम आ रहा है, तो सेक्शन 28 आना चाहिए ना, तो वो सब तो फर्म कर रही है। लेकिन सी एज पार्टनर मुझे फर्म से मिला है, इनकम में तो दिखाऊंगा ना, बताओ। सी थोड़ा सेक्शन 28 में आया हुआ विचित्र लगता है, लेकिन मेरे को इसका आंसर दो, बताओ। अगर मैं कोई फर्म में पार्टनर हूँ तो मुझे वहां से सैलरी और इंटरेस्ट मिला है, तो मुझे इनकम तो दिखाना पड़ेगा कि नहीं? अरे फर्म को जब खर्चा दिखाने दे रहे, फर्म को माइनस करने दे रहे, तो पार्टनर को इनकम दिखाना पड़ेगा। अब बताओ कहाँ दिखाएगा? चॉइस कर दो, चलो इनकम फ्रॉम सैलरी में तो नहीं दिखा सकता, इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी में तो नहीं दिखा सकता, कैपिटल Gains भी हो सकता, इनकम फ्रॉम अदर्स होते बिजनेस। और राइटफुली बिजनेस में आए, क्योंकि पार्टनर क्या बोलेगा, मुझे अपने धंधे से कमाई हुई है, फर्म मेरा धंधा है, मैं वहां पार्टनर, मैं भी वहां मालिक हूं, और मालिक को अपने धंधे से कुछ मिला तो उसको बिजनेस इनकम की तरह दिखाना पड़ता है। सी सेक्शन 28 को एक ब्रॉड नजर से देखो, सेक्शन 28 ये नहीं बोलता गुड्स बेच सर्विस दे कुछ पैसा आएगा, वो any income which is connected to business it is business income. तो फॉर अ पार्टनर फर्म से कुछ आना इट्स लाइक बिजनेस से ही आना, और उसको इनकम फ्रॉम बिजनेस में दिखाना ही पड़ेगा। नहीं दिखाएगा मतलब ये तो गलत है, मतलब फर्म मस्त में खर्चा दिखा दी और तू इनकम नहीं दिखा रहा है। फर्म खर्चा दिखा दी तो पार्टनर को इनकम में दिखाना पड़ता है। और वो क्यों? क्योंकि सेपरेट एंटिटी का रिवाज है ना यार। अगर सेपरेट एंटिटी नहीं होता ना तो फिर ना तो फर्म खर्चा दिखावे ना कोई इनकम दिखाएगा। ये सोल ट्रेडर, जैसे मैं सोल ट्रेडर हूं, ये देखो ना, मैं खुद को सैलरी दे रहा हूं, SHIRISH VYAS को रेम्यूनरेशन बहुत पड़ा था बेचारा आके, उसको रेम्यूनरेशन दिया है, तो वो खर्चा थोड़ी दिखा सकता हूँ। एक ही रिटर्न फाइल हो रहा है, उसमें मैं खुद को दे रहा हूँ, खुद का ही खर्चा, खुद को ही इनकम, वो सोल ट्रेडर में ना। लेकिन फर्म में ये देख क्या हो जाता है, सेपरेट। तो फर्म जब खर्चा दिखाती है तो पार्टनर को इनकम दिखाने का ना, अब दिखाएगा तो किधर दिखाएगा, इनकम फ्रॉम बिजनेस में ही ना। इसलिए सेक्शन 28 में लिखना पड़ता है। सी कुछ चीजें ना पब्लिक समझती नहीं ना, तो लॉ क्या बोलता है, भाड़ में क्या समझा के नहीं, सेक्शन 28 पढ़, उधर लिखा ऐसा करने का, खत्म। मैं तो बेचारा स्ट्रगल करता हूँ बच्चों को कन्विंस करने के लिए, लॉ थोड़ी स्ट्रगल करता है। लॉ ने बोला है पार्टनर को सैलरी मिला ना, चुपचाप 28 में डाल देने का। और ये पता है ये नॉलेज है ना, कहीं ना कहीं सब में काम आता है, ट्रस्ट मी, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कौन सा? पार्टनर का सैलरी और इंटरेस्ट। ओके, एक से ना, और एक डाउट है।
हाँ तो, तो सी कोई कोई लोग को थोड़ा अजीब क्यों लग रहा है, क्योंकि अपने अभी जिस तरह का स्टेटमेंट बनाने का माहौल बना रहे ना, ऐसा फील करे जो धंधे में तरह तरह के खर्चे हो रहे, डेप्रिसिएशन, साइंटिफिक रिसर्च, अभी इनकम आ रही है, तो सी वैसा फील तो फॉर्म बन के सोचोगे तो ही आएगा, फॉर्म बन के। लेकिन क्या करे, 28 ने तो हर चीज सोच के प्रोविजन बनाया ना। तो सी एक्चुअली ये तो पार्टनर का ये जो स्टेटमेंट होगा ना, इतना सही होगा बस। आज अगर मैं भी, मैं एक्चुअली पार्टनर हूँ, किधर मालूम है, व्यास एंड एसोसिएट्स मेरा सीए फर्म है, दूसरा पार्टनर कौन, मेरी बीवी। अरे मैं और मेरी वाइफ हमने एक फर्म बना के रखा है, Vyas and associates, it's a partnership firm. तो उधर बैंक ऑडिट वगैरह आता है, सीए का फर्म बना के रखा है ना, तो मैं भी ऑन पेपर उधर पार्टनर हूँ। तो मुझे अगर व्यास एंड एसोसिएट्स ऐसा दिखाऊं, मैंने सैलरी लिया, इंटरेस्ट लिया, दिखा सकता हूँ, लेकिन वो व्यास एंड एसोसिएट्स का रिटर्न फाइल होगा तो डिडक्शन मिलेगा उधर, लेकिन मुझे अपने रिटर्न में दिखाना पड़ेगा। लेकिन मैं क्या दिखाऊंगा, खाली सैलरी और interest from Vyas and associates. लेकिन व्यास एंड एसोसिएट्स को जो डिटेल खर्चे इनकम वगैरह होती है वो उसके रिटर्न्स में आएगा। तो इन शॉर्ट सी पार्टनर के कंप्यूटेशन में ये दिखाना पड़ता है, मेन पॉइंट ये था। ये पूरा सीन ही दिमाग में छप जाना चाहिए, तुम्हारी नजरों में ना अभी ये तीन हाईलाइटेड दिखना चाहिए। इससे पता है मैंने तुमको क्या नहीं पढ़ा है अभी तक, फोर्टी बी में लिमिट क्या है वो पता नहीं, तो ठीक है ना, वक्त आने पे पढ़ाऊंगा ना। कितना हो गया, नाइन पॉइंट्स में से एक दो तीन चार और क्या हो गया, पांचवा पॉइंट हो गया। छठा पॉइंट सुनो, non compete fees. Non compete fees मतलब इमेजिन मैं बिजनेसमैन हूँ, कोचिंग क्लास चलाता हूँ ना, कोई दूसरी कोचिंग क्लास वाला मेरे को बोलता है कि तुम CA FINAL मत पढ़ाओ, तुमको तकलीफ हो रही है ना, पांच लाख रखो। अरे मेरे को कोई पच्चीस लाख, पांच लाख, दस लाख रुपया दे के क्या बोल रहा है, CA FINAL मत पढ़ा तू, एफ आई जे सी को पढ़ा, ग्यारहवीं को पढ़ाओ, बारहवीं को पढ़ाओ, बी कॉम पढ़ाओ, कुछ भी पढ़ाओ, लेकिन CA FINAL को मत पढ़ाओ। ऐसा हुआ था मेरे साथ रियल लाइफ में, जाने तो बाद में बताऊंगा। CA FINAL को मत पढ़ाओ, तो इसको क्या बोलते हैं, कोई कॉम्पिटिटर मुझे बोल रहा है don't compete take fees, don't compete take fees. तो मान लो मैं तो ऐसा करूंगा नहीं, लेकिन अगर किसी की बातों में आ गया, ओके चलो CA FINAL नहीं चलाएंगे हम, और उसका मुझे अगर पच्चीस लाख मिला तो ये देख मेरे साथ क्या हुआ, पच्चीस लाख रुपए आ रहे हैं, ये भी मुझे इनकम में दिखाना पड़ेगा। एंड बराबर वो भी मेरी बिजनेस की इनकम है। CA FINAL चला के मुझे जो फीस मिलती तो बिजनेस इनकम ही थी ना, ये तो CA FINAL के बैच को डिसकंटिन्यू करके मुझे कोई कॉम्पिटिटर पैसा दे रहा है तो भी एक तरह से CA FINAL का बैचेस से कमाया, लेकिन बैचेस रन करके नहीं, बैचेस डिसकंटिन्यू करके। और डिसकंटिन्यू क्यों करना, क्यों कॉम्पिटिटर को डर लग रहा होगा, तो इसको क्या बोलते हैं, नॉन कॉम्पीट फीस। अरे ये मेरे लिए इनकम हो जाएगी, लेकिन जिस बंदे ने दिए, जिस बंदे ने मुझे पैसा दिया उसका पैसा जा रहा है तो उसके लिए खर्चा हो गया, वो डिडक्शन क्लेम करेगा अंडर सेक्शन 37(1। अरे ये एक्ट में नहीं लिखा, अंडरस्टूड है। मैं क्यों बोल रहा हूं, बच्चे के माइंड में ये सब भी चलता है कि सर आपके लिए तो इनकम फ्रॉम Business में आ गया अंडर सेक्शन 28, लेकिन जो बंदा आपको दिया उसके लिए क्या, तो उसके लिए खर्चा है। वो भी बताएगा भाई हमने Business के लिए कुछ खर्चा किया है, और डिडक्शन क्लेम करे अंडर सेक्शन 37(1, वो देने वाले के लिए। और जिसे मिला, क्या मिला क्या है, नॉन कम्पीट फीस, उसके लिए इनकम अंडर सेक्शन 28। और बाय the way ना, इस ट्रांजेक्शन में भी टीडीएस कटता है। ऐसे ही खाली बता के रख रहा हूं, वक्त आने पे डिटेल में पढ़ाऊंगा, अभी मत घुसो कौन सा टीडीएस कहां से आ गया। इधर 194 जे में टीडीएस आता है, 194 जे मतलब जो बंदा मेरे को नॉन कम्पीट फीस दिया ना, टीडीएस काट के देगा। अब वो क्यों क्या बाद में बात करते हैं ना। छठा पॉइंट हो गया। छठा पॉइंट क्या था, नॉन कम्पीट फीस, पुश करना पड़ता है तो कैपेसिटी बढ़ता है। ओके, नॉन कम्पीट फीस हो गया। अगला पॉइंट, की मैन इंश्योरेंस पॉलिसी। की मैन इंश्योरेंस पॉलिसी क्या होता है बताओ? की मैन मतलब चाबी वाला आदमी नहीं, की man is the most important person of the organisation. अब बताओ उसका इंश्योरेंस क्यों निकाल रहे? हाँ, अगर मोस्ट इंपॉर्टेंट पर्सन अगर मर मरा गया तो वो मरेगा तो उसके बीवी बच्चे रोएंगे, उसका दुख नहीं है, धंधे का क्या होगा? ये धंधे की चिंता में इंश्योरेंस निकला है। जैसे फायर इंश्योरेंस नहीं निकालते, गोडाउन में पड़ा गुड्स जल गया तो धंधे को नुकसान हुआ, वैसे धंधे का कोई खास आदमी की मैन अगर मर गया तो धंधे का नुकसान होगा, उसके लिए इंश्योरेंस, उसको क्या बोलते हैं, की मैन इंश्योरेंस। लेकिन सी ये मुझे कुछ वर्किंग करके सिखाना पड़ेगा, प्लीज देखो ना, प्लीज देखो ना, देखो ना इधर जल्दी देखो ना। छठा पॉइंट तो नॉन कम्पीट फीस का पढ़ा दिया था। सातवां क्या है, की मैन इंश्योरेंस पॉलिसी। लुक एग्जाम्पल, रिलायंस के लिए Mukesh Ambani is a की मैन। हाँ बोलना ही पड़ेगा यार, रिलायंस का मोस्ट इंपॉर्टेंट पर्सन अंबानी है। तो पता है, और पता है रिलायंस एक सेपरेट एंटिटी है as a joint stock company. Reliance को पता है टेंशन क्या है, कल को मुकेश अंबानी मर मरा गया ना तो उसके पीछे नीता अंबानी, उसका बेटा, बेटा कौन है, आकाश, उसके बच्चे बीवी रोएंगे, उसका दुख नहीं है। रिलायंस को धंधे का चिंता, धंधे का क्या होगा, अंबानी तो मर गया लेकिन उसके पीछे कंपनी तो चलेगी ना, क्योंकि अंबानी का 100% शेयर थोड़ी है। Reliance is a public company, public is a stake holder, तो कंपनी तो चलेगी ना। लेकिन अभी धंधे को नुकसान हो गया, अरे ये डर है रिलायंस को। तो टेल मी इस डर का सॉल्यूशन क्या है? जीना मरना किसी के हाथ में थोड़ी है, मरने वाला तो मरेगा ही, तो जो होना है वो तो होगा ही कभी ना कभी। लेकिन इसका सॉल्यूशन क्या है? कीमैन इंश्योरेंस। तो लुक ये देखो, रिलायंस वाले ने क्या किया, प्लीज देख ले, एलआईसी के पास गए, 15 करोड़ का पॉलिसी निकाला, क्या बोल के कि अगर मुकेश अंबानी मर गया, ये देखो डेथ, तो LIC will give 15 crore to Reliance. एक बार चलो मार देते हैं, मर गया अंबानी, भगवान ना करे, अगर उसकी डेथ हुई तो क्या होगा बताओ? अरे देख के बताओ ना क्या होगा। रिलायंस को 15 करोड़ मिलेगा, ये रिलायंस की इनकम है, आ रहा है पैसा। This will be taxable under section 28 for Reliance. लेकिन सुन, ये तो जब पैसा मिलेगा तभी, लेकिन मिलेगा कब? जब वो मरेगा तभी। लेकिन जब तक नहीं मर रहा है उसके जीते जी, ये देख रिलायंस को देखना प्रीमियम भरना पड़ेगा, और प्रीमियम रिलायंस के लिए आ रहा है कि जा रहा है? जा रहा है तो ये एक्सपेंस है, इसका डिडक्शन मिलता है अंडर सेक्शन 37(1। 37(1 क्यों बोला? क्योंकि इसका कोई पर्टिकुलर सेक्शन नहीं था, और जिसका कोई नहीं उसका 37(1। अरे मैंने कीमैन इंश्योरेंस का फुल इफेक्ट पढ़ा दिया। सी भले मैं 28 पढ़ा रहा हूँ, लेकिन आधा नॉलेज देके मजा नहीं आता ना, फुल पैकेज खत्म करने का होता है। तो बताओ पूरा इफेक्ट बताओ क्या होगा। अरे मुझे मॉनेटरी इफेक्ट्स बताओ सब। रिलायंस वालों ने एलआईसी को क्या बोला कि अंबानी की अगर डेथ हो गई तो हमको 15 करोड़ रुपया देने का, और ये प्री डिसाइडेड होता है, इसको बोलते हैं पॉलिसी अमाउंट, और पहले से नक्की होता है। और अंबानी चाहे 2 साल के बाद मर जाए, 4 साल 5 साल कभी भी नहीं मरा तो मैच्योरिटी में भी मिलता है। अरे एक टाइम के बाद पॉलिसी मैच्योर हो जाता है, और अंबानी का डेथ नहीं हुआ तो मैच्योरिटी में मिलेगा, लेकिन मिलेगा तो किसको मिलेगा? रिलायंस को। तो उसके लिए income from business under section 28, लेकिन वो तो मैच्योरिटी डेथ पे मिलेगा ना। जीते जी रिलायंस को जो स्क्रीन पर देखो ना, प्रीमियम पे करना पड़ता है, उसका मिलता है डिडक्शन अंडर सेक्शन 37(1। कितने लोग बोलते 36(1? 36(1 क्या था? Insurance premium of stock and employees health. Health मतलब मेडिक्लेम। मेडिक्लेम क्या होता है? हॉस्पिटलाइजेशन का कॉस्ट रिकवर करने के लिए। कीमैन इंश्योरेंस क्या होता है मालूम है? कीमैन की डेथ से धंधे को जो फटका पड़ा ना, वो कवर करने के लिए। तो सी मेडिक्लेम इंश्योरेंस अलग था। सी 36(1 में क्या था? इंश्योरेंस प्रीमियम और एम्प्लॉय का हेल्थ। तो पहले ये कोई एम्प्लॉय की हेल्थ इंश्योरेंस नहीं है।
कोई बोलेगा अंबानी तो वैसे भी एम्प्लॉय नहीं है, सी वो बात नहीं है, कीमैन एक एम्प्लॉय भी हो सकता है, लेकिन एम्प्लॉय की हेल्थ की चिंता करते हैं ना, उसमें क्या होता है, हॉस्पिटलाइजेशन का कॉस्ट रिकवर होता है, वो तो एम्प्लॉय की सुकून के लिए। अभी मैं मेडिक्लेम बता रहा हूं कि कीमैन, अरे इंश्योरेंस भी तरह तरह के होते हैं ना, क्या क्या इंश्योरेंस है, fire insurance, marine insurance, keyman, mediclaim. तो ये मेडिक्लेम थोड़ी है। मेडिक्लेम इंश्योरेंस अगर भरते हैं ना तो 36(1 में था सी बाई एफ आर का I, insurance of employees health mediclaim. ये मेडिक्लेम है कि कीमैन? कीमैन इंश्योरेंस का कोई सेक्शन नहीं था। अभी देखो कीमैन का तो मैंने बोल दिया, अभी कोई कोई लोगों को डाउट आता है कोई नॉर्मल एम्प्लॉय का सा लाइफ इंश्योरेंस हुआ तो, तो देखो तुम लोग को एक्चुअली क्या मेरे साथ बिताए हुए वक्त याद नहीं है, मैंने बताया था, मैं बता दो, ये देखो इधर बहुत पढ़ा है ना तुम लोग को, लेकिन अकेला हूं मैं उसमें, तुम लोग साथी नहीं हो, तुम लोग को याद नहीं है। ये देखो इसमें किधर था, ये देखो अच्छा खासा चार्ट बना के दिया था। देखो इंश्योरेंस प्रीमियम के ऊपर पीएचडी किए थे हम लोग। क्या बताता था, बिल्डिंग का इंश्योरेंस सेक्शन 30 में था, प्लांट एंड मशीन फर्नीचर 31 में था, स्टॉक का 36(1, मेडिक्लेम स्टाफ का 36(1, एनी अदर इंश्योरेंस 37(1। तो एनी अदर में जो डालना है डाल देना, लेकिन अभी मैं बाकी की बात नहीं, फिलहाल मैं कीमैन की बात कर रहा हूँ। तो कीमैन इंश्योरेंस भी अदर जैसा ही है ना, तो 37(1 में। और अलाउ क्यों हो रहा है? क्योंकि बिजनेस से रिलेटेड है। अरे कीमैन इंश्योरेंस निकाला ही क्यों है? उस इंसान के परिवार की चिंता में नहीं, धंधे की चिंता में। तो ये देखो coming back to this, see sir general बातें हो कि मेन पॉइंट क्या था बताओ ना, मेन पॉइंट बताओ। मैं अभी क्या पढ़ा रहा हूँ बताओ, अभी मैं क्या पढ़ा रहा हूँ, सेक्शन 28। ये क्या बोल रहा है कि कीमैन का कभी पैसा मिलता है आइदर ऑन डेथ और मैच्योरिटी, वो भी इनकम फ्रॉम बिजनेस में डालो, क्योंकि कीमैन इंश्योरेंस निकाला ही क्यों है? धंधे को सिक्योर करने के लिए। तो because it is to secure धंधा, it is for business, that's why section 28 में आएगा। एक सेकंड सुनो, लुक हियर, की मैं एक सेकंड देखो ना, एक पॉइंट, कीमैन इंश्योरेंस में एक अजीब बात क्या मालूम है, इंश्योरेंस अंबानी के नाम का है, लेकिन contract is between LIC and Reliance.
मतलब पैसे रिलायंस को मिलेंगे और देने भी रिलायंस को पड़ेंगे प्रीमियम। ओके, खाली अंबानी तो मोहरा है, उसके नाम का है, लेकिन पता है इधर देखो, आज मुकेश अंबानी को अपने बीवी बच्चों का टेंशन होगा, मैं मर गया तो मेरी पत्नी नीता अंबानी, उसका क्या, मेरे बच्चों का क्या, तो वो उसकी पर्सनल प्रॉब्लम है। उसके लिए वो निकालेगा लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी, जो प्लेन लाइफ इंश्योरेंस करके बोलते हैं ना, लाइफ वाला इंश्योरेंस। तो वो अंबानी क्या करेगा, अगर उसको अपने परिवार की चिंता है तो बोलेगा लाइफ इंश्योरेंस, और उसके लिए वो खुद एलआईसी के साथ कॉन्ट्रैक्ट करेगा कि एलआईसी ध्यान रखना, मैं मर जाऊं तो मेरे बीवी बच्चों के लिए कुछ कर दो ना। तो वो मुकेश अंबानी का पर्सनल लाइफ इंश्योरेंस है, and that's a transaction between Ambani and LIC. और वो तो पर्सनल है, उसका पता है क्या इफेक्ट होता है, प्लीज देखो ना, उसमें अंबानी जो एलआईसी प्रीमियम भरता है ना, उसका एटीसी चैप्टर सिक्स में डिडक्शन मिलता है, और मैच्योरिटी या मरने पे पैसा मिला ना तो सेक्शन टेन टेन डी में एग्जेम्प्ट है, and it is an item of IFoS, income from other sources. पहले ये समझा कि नहीं, मतलब ये थोड़ा अलग जनरल चीज आ गई, लेकिन ये क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि ये भी बोलना पड़े अंबानी को अपने बीवी बच्चों की चिंता है तो कर चिंता, लेकिन उसके लिए अंबानी खुद पर्सनली प्रीमियम भरता है और उसका उसको एटी सी में डिडक्शन मिलता है, एलआईसी प्रीमियम मिलता है ना, एंड फिर बाद में मरने मराने पे मैच्योरिटी पे पैसा मिलेगा तो इनकम फ्रॉम अदर सोर्स में exempt under section ten ten D. Okay, लेकिन अभी क्या हो रहा है, की मैन में Reliance is paying premium and Reliance will get the money and it is to protect the business. एक सेकंड ना, तो ये देखो की मैन इंश्योरेंस पॉलिसी का पॉइंट समझा, एक से मैं इधर लिख भी देता हूँ, की मैन का पूरा इफेक्ट बताओ ना। ये देखो जब हम लोग प्रीमियम पे करते तो क्या होता है और पैसा मिलता है तो क्या होता है, इफेक्ट बताओ ना। इस प्रीमियम पे किया ना तो ये डिडक्शन अंडर सेक्शन 37(1, और ये सब रिलायंस के लिए हो रहा है। और जो अमाउंट रिसीव होगा, अमाउंट जब रिसीव्ड होगा तो इट विल बी क्या बोलना चाहिए, टैक्सेबल अंडर सेक्शन 28। इनकम में ऐड होता है तो क्या बोलते हैं, टैक्सेबल अंडर सेक्शन 28। और ये सब रिलायंस के स्टेटमेंट में इफेक्ट आएगा। अंबानी तो सिर्फ एक मोहरा है कि वो मरा तो रिलायंस के साथ कॉम्पेंसेशन आना चाहिए उसको।
अंबानी का इफेक्ट तो कब आएगा? पर्सनल, उसके पर्सनल रिटर्न में, जब वो अपने बीवी बच्चों की चिंता का कुछ करेगा तो लाइफ इंश्योरेंस, वो तो बताया ना, वो अंबानी जब एल आई सी प्रीमियम भरेगा वो एटी सी में मिलता है, और उसकी डेथ या मैच्योरिटी पैसा मिलेगा तो income from other source ten ten D में एग्जेम्प्ट होता है। ये पर्सनल लाइफ इंश्योरेंस होता है और उसका इफेक्ट अंबानी के रिटर्न्स में आएगा। कीमैन का effect will come in Reliance का रिटर्न्स। तो ये देखो, ये क्या कौन सा पॉइंट हो गया, जल्दी देखो, नौ पॉइंट में सात हो गए, आठवां सुनो क्या है, जल्दी देखो आठवां, थर्टी फाइव एडी मैंने पढ़ाया था, थर्टी फाइव एडी, थर्टी फाइव एडी क्या है? Cold chain, warehousing, cross country, hospital, hotel, housing, housing. इन लोग जब एसेट परचेज करते हैं तो ये देखो उसकी फुल कॉस्ट का डिडक्शन मिलता है, लेकिन यही लोग जब एसेट बेचते हैं तो उसका फुल सेलिंग प्राइस इनकम में ऐड होता है अंडर सेक्शन ट्वेंटी एट। ये पॉइंट तो पढ़ा ही था मैंने, कहाँ थर्टी फाइव एडी की थियरी में सात नोट्स में एक नोट था, amount received on sale of asset in respect of which thirty five AD was claimed shall be taxable under section twenty eight. तो ये हो गया अपना आठवां पॉइंट खत्म। नाइन्थ पॉइंट क्या मालूम है? Any other income if it is related to business, ऊपर ऐड करने का। अरे ये लिस्ट को गवर्नमेंट बंद कैसे करती है? एनी अदर इनकम, अरे ताकि कोई छूट ना जाए ना यार। सी बेसिकली गवर्नमेंट ने क्या सोचा, जो खास खास पॉइंट है ना जो पब्लिक को बताना चाहिए बता देते। जैसे नॉन कम्पीट फीस इधर आएगा, की मैन इधर आएगा, तुमको क्लाइंट से कोई गिफ्ट मिल गया, एनी बेनिफिट परक्यूजिट अराइजिंग था ना, ड्यूटी ड्रॉबैक, कुछ खास खास चीजें जो गवर्नमेंट को लगी ना पब्लिक को बतानी चाहिए, उसके लिए क्या बोलता है कि इधर डाल दो। लेकिन बाद में गवर्नमेंट क्या बोली, यार धंधे में तो ऐसे बहुत इनकम आती रहती है, तो लास्ट में गवर्नमेंट क्या बोली, देखो भाई और भी कोई इनकम है अगर वो बिजनेस से रिलेटेड है ना तो चुपचाप इधर ऐड कर देने का अंडर सेक्शन ट्वेंटी एट। वो नाइन्थ पॉइंट था, ये देखो नाइन्थ, लुक ये देखो जल्दी खत्म। आठवां क्या था, sale of thirty five AD assets, और नौवां क्या था, any other income if it is related to business. ऐसा कोई एग्जांपल दे सकते हो और कोई इनकम जो बिजनेस की है जो अपनी लिस्ट में अभी तक नहीं आई? पर sale of scrap can be a good example. Interest from customers for late payment. अरे डेटर्स तो बहुत बार टाइम पे पैसा नहीं देते ना, अरे डेटर लोग को हम लोग टाइम देते ना, तीस दिन में साठ दिन में पैसा दो, लेकिन वो डेटर लोग टाइम पे पैसा नहीं देते तो हम लोग उससे इंटरेस्ट चार्ज करते। वो भी बिजनेस का ही है ना, क्योंकि कस्टमर से मिला है, और कस्टमर मतलब income is arising from business, वो भी आ सकता है। अरे मतलब एनी अदर इनकम में कुछ भी आ सकता है, प्रोवाइडेड बिजनेस से रिलेटेड होना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट है, इधर लिख देता हूं, रिलेटेड टू बिजनेस होना चाहिए।
नहीं तो सी ऐसे तो अपने मान लो डिविडेंड इनकम भी होता है। अरे क्या डिविडेंड इनकम होता है ना, लेकिन वो इनकम फ्रॉम अदर सोर्स है। अरे बिजनेसमैन इन्वेस्ट करके कमाता है ना, कई बार इन्वेस्ट करके, वो सब इनकम फ्रॉम अदर सोर्स है। लेकिन ये इन्वेस्टिंग इनकम नहीं है, ऑपरेटिंग एक्टिविटीज। मैं पता है वो कैश फ्लो वाले टर्म्स यूज कर रहा हूँ। कैश फ्लो स्टेटमेंट में बोलते हैं ना, इन्वेस्टिंग एक्टिविटी, ऑपरेटिंग एक्टिविटीज। तो अपना जो ऑपरेटिंग एक्टिविटी से इनकम आता है वो ना, इन्वेस्टिंग एक्टिविटी जैसे शेयर्स में पैसा डाल दिया, यहाँ डाल दिया, वहाँ डाल दिया, उस पर ब्याज आता है, डिविडेंड आता है, वो सब तो इनकम फ्रॉम अदर सोर्स है। इधर any other income if it is arising from your operating activity, it should be related to the business. तो 9 पॉइंट्स मुझे बे-, देखे बिगर बताओ, देखे बिगर बताओ, खाली यही दिखाऊंगा, इसमें जा क्या दिख जाएगा ज्यादा। फर्स्ट पॉइंट क्या था? गुड्स बेचने वालों के लिए जीपी। तो सेकेंड पॉइंट है सर्विस बेचने वालों के लिए, सर्विस देने वालों के लिए फीस। थर्ड था गिफ्ट फ्रॉम कस्टमर्स और any benefit of perquisite arising in the course of business. चौथा था cash compensatory support, duty drawback, sale of import licence. पांचवा था पार्टनर को जो सैलरी और इंटरेस्ट मिला है फर्म से, वो पार्टनर के लिए 28 में इनकम माना जाता है। फर्म माइनस करेगी लेकिन पार्टनर ऐड करेगा, और प्रॉफिट शेयर वो ऐड नहीं करेगा, इट्स एग्जाम अंडर, क्योंकि it's exempt under section ten two A. ये पांचवा पॉइंट था, देखो स्क्रीन पर दिख रहे हैं। छठा क्या था बताओ? नॉन कम्पीट फीस। सातवां कीम एंड इंश्योरेंस का पैसा मिलना। आठवां 35 एडी वाला एसेट बेचा तो। नौवां any other income related to the business. तो ये था सेक्शन 28 की 9 पॉइंट की लिस्ट। इसके बाद अगला सेक्शन क्या है? सेक्शन 41। इसमें टोटल 4 पॉइंट है। तुम लोग है ना 41 के 2 पॉइंट तो ऑलरेडी जानते हो, याद नहीं है लेकिन जानकारी थी उसकी तुमको पहले। ये देखो 41 में है ना, लुक 41 1 है, 41 2 है, 41 3 है, 41 4 है, ऐसे 4 पॉइंट है। ये दोनों तुमको मैंने पढ़ाया था। क्या पढ़ाया था बताओ? 41 2 और 41 4। पहले 41 4 याद दिलाओ ना मेरे को, क्या था। मैं नहीं बोलूँगा, तुम लोग चाहिए तो कॉपी कर लो, नोट्स, नोट्स खोल के देख लो, नोट्स खोलो। वैसे भी मुझे नोट्स खुलवाने को लिखवाना था मुझे। नोट्स खोलो, अपना प्रिंटेड नोट्स खोलो, उसमें तुमको याद भी करना है और मुझे को लिखवाना भी है तुमको इधर।
इधर देखो, पहले एक काम करो, इधर मुझे कुछ लिखवाना है। लुक हियर, मैं 41 पे जाता हूँ, एक से रुको ना, पेशेंस रखो। 41 पे जाता हूँ, लेकिन 28 के अंदर कुछ लिखा पढ़ी कर देते ना। सी 28 की 9 पॉइंट्स की लिस्ट दिख रही स्क्रीन पर। फर्स्ट पॉइंट क्या था? ग्रॉस प्रॉफिट, फिर क्या था? फीस फॉर प्रोवाइडिंग सर्विस, फिर हाँ थर्ड पॉइंट में मुझे कुछ लिखवाना है। सी पुराने बैचेस में मैं क्या गिफ्ट फ्रॉम कस्टमर करके इसे आगे बढ़ा देता था, लेकिन इन दिनों में ना इन लोग ने इसके ऊपर बहुत हाइप किया हुआ है। Any benefit of perquisite arising in the course of business, है कुछ नहीं, सिंपल चीज़ है, लेकिन सिंस इन लोग ने लॉ ने इसके ऊपर ज़्यादा हाइप क्रिएट किया ना, तो अपने नोट्स में भी वैसे शब्द लिखे हुए रहने चाहिए। अरे कल का क्वेश्चन में ऐसा कोई वर्ड आ गया, benefit perquisite arising in the course of business, example क्या दिए थे? क्लाइंट ने सिंगापुर का फ्री एयर टिकट दे दिया। परक्यूजिट मतलब क्या, अपने जो मेन चार्ज करते हैं ना उसके अलावा कुछ एक्स्ट्रा मिल गया, और धंधे में अपने को एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा मिलते रहता है। डॉक्टर का एग्जाम्पल दिया ना, डॉक्टर को फार्मास्यूटिकल कंपनी फ्री सैंपल्स दे दे के आती है, अपने को लगता है ये फ्री सैंपल में एक दवाई दी, उसमें एक नहीं, पूरे साल में भर भर के इतना फ्री सैंपल्स आ जाता है। उसके बाद तो इतने सारे फार्मास्यूटिकल कंपनी वाले को रैनबैक्सी का एजेंट आ गया, सिप्ला का एजेंट आ गया, इतनी दवाइयाँ का स्टॉक आ जाता है। तो वो भी क्या है, परक्यूजिट जैसा ही है, एक्स्ट्रा मिला ना उसको कुछ। तो ये चीज़ लिख दो ना अपने नोट्स में, ये देखो ये वाले पॉइंट के यहाँ पे लिखना, ये देखो, और एनी, इसके ऊपर तो इन लोग ने टीडीएस भी चालू कर दिया, बोला ना मैंने टीडीएस के चैप्टर में ना इसके ऊपर और डिटेल में बात करने वाला हूँ। और वो टीडीएस तो वो वाला पॉइंट तो नवंबर 23 वाले बैच के लिए अमेंडमेंट जैसा था एक, मई 24 वाले स्टूडेंट के लिए थोड़ा एक साल पुराना हो गया ऐसा। तो ये देखो क्या लिखा हूँ इधर, एनी बेनिफिट और perquisite arising in the course of business, any benefit of perquisite arising in the course of business.
फिर ये पांचवें पॉइंट पे आओ ना, इधर पांचवा पॉइंट देखो, इधर इधर ऐसे लिख दो पेंसिल से, देखो ड्राइंग, इसकी ड्राइंग तुमको करनी ही पड़ेगी कंपलसरी। अरे ऐसे तो तुम लोग को जो भी एक्सप्लेनेशन के टाइम नोट्स दे रहा हूँ सब लिखना चाहिए यार। हाँ, तो ये इसका तो ड्राइंग मतलब कुछ मैंडेटरी चीज़ें इधर ही लिखा, तो क्या भरोसा कोई नहीं लिख रहा हो तो एटलीस्ट ये ड्राइंग तो कर दे। तो पार्टनर वाला पॉइंट तो ड्राइंग में ज़्यादा अच्छा इम्पैक्ट आता है। और ड्राइंग के लिए देखो नीचे जगह भी इधर ही दिख रही है, इधर कर सकते हैं ड्राइंग वो, और इधर, इधर ही आ जाएगा तो अच्छा रहेगा ना। इधर कौन सा ड्राइंग का बात कर रहा हूँ, ये वाला देखो, ये, ये वाले ड्राइंग की बात कर रहा हूँ। ओके, तो सी मुझे एक्चुअली वो एनी बेनिफिट वाला वो पॉइंट लिखवाना था, इससे मैंने नोट्स खुलाई थी। एक सेकंड रुको, किसी का डाउट है? कौन सा ये? ये देखो सब्सिडी जो मैंने पढ़ाया था ना, ये देखो इसका तो चार्ट ऑलरेडी बना हुआ है। ये देखा चार्ट? अरे ये चार्ट का मतलब क्या है, मैंने पढ़ा था ना ये सब्सिडी अगर कोई एसेट खरीदने के लिए मिले तो एसेट की कॉस्ट में से कम हो जाता है। देखो ना लिखा डिडक्ट फ्रॉम दी कॉस्ट, लेकिन अदर सब्सिडीज लाइक एग्जांपल क्या था, power subsidy, interest subsidy, transport subsidy, मैंने एग्जांपल दिए थे ना, सब पढ़ाया था मैंने। ये सब सेक्शन 28 में आता है। ओके, नाउ लुक हियर, इधर देखो, लुक सेक्शन 41 में ना, पहले 41(4 याद करो तो आगे बढ़ा पाऊंगा। Bad debt recovery, see bad debt recovery में मैंने नहीं बताया था, ये देखो इधर देखो, लुक हियर, ये देखो 41(4 था ना बैड डेट्स रिकवरी, उसका क्या रूल था बताओ, कि अगर स्क्रीन पर देख बैड डेट्स तुमने माइनस किया है तो उसकी रिकवरी बाद में ऐड भी करनी पड़ेगी। इंग्लिश में कैसे बोलते हैं, ये देखो, ये देखो ना स्क्रीन पर देखो, रिकवरी शैल बी टैक्सेबल, ऊपर ऐड होता तो क्या बोलने का, it shall be taxable if it was allowed as deduction in past.
तो फिर याद है मैंने बताया था लोन वाला बैड डेट्स होता है, लोन वाला वो तो माइनस ही नहीं करने मिलता, तो उसका रिकवरी ऐड भी नहीं होगा। हाँ, मनी लेंडिंग बिजनेस होता है तो लोन वाला बैड डेट्स भी अलाउड है, हाँ तो अलाउड है तो उसकी रिकवरी ऐड भी होगी। ये रूल याद आया कि नहीं? तो सुनो अभी मस्त पॉइंट है, सेम रूल जो बैड डेट रिकवरी के लिए ना गवर्नमेंट ने वो हर चीज के लिए बना दिया है अंडर सेक्शन 41(1। फर्क इतना है, 41(4 is specific to bad debt की रिकवरी। लेकिन एक बात बताऊं, रिकवरी की दुनिया बहुत बड़ी है, कई बार बैड डेट के अलावा कुछ और चीज की रिकवरी भी होती है। जैसे सुनो, मैंने गलती से जीएसटी ज्यादा भर दिया था, वापस आ गया रिकवरी। रिकवरी मतलब गएला डूबेला पैसा वापस आता है, तो जीएसटी रिफंड नहीं होता। अरे मैंने बाय मिस्टेक जीएसटी ज्यादा भर दिया था, तो भरा हुआ मुझे गवर्नमेंट रिफंड देती है, तो रिकवरी है ना। But is it bad debt recovery कि कुछ और? कुछ और होता है ना। तो ये देखो सेक्शन 41(1 एक्टिवेट होता है। तो टेल मी ये जीएसटी रिफंड का इफेक्ट बताओ ना प्लीज, बताओ ना यार। जीएसटी जब भरते तो माइनस करते, और कल को जीएसटी भरेला रिफंड के रूप में वापस आ गया तो ऐड भी होगा, बट 41(4 बोलने का, सी कभी सॉरी गलती हो गया, 41(1 बोलने का। बैड डेट के नाम का रिकवरी होता है 41(4, लेकिन बैड डेट के अलावा कुछ भी दिखा ना 41(1। इससे देखो मैंने जनरल क्यों बोला है ना, मैं कुछ भी हो सकता है। इसका पता है एक्ट में, नोट्स बंद रखो अभी सुनो, इंग्लिश में देखो एक्ट में ऐसा लिखा है, प्लीज सुनो, इंग्लिश में बोलूंगा कुछ, क्या इंग्लिश में बोल रहा हूँ, 41(1, ये देखो सब्सिक्वेंट रिकवरी, सब्सिक्वेंट मतलब बाद में से कुछ रिकवर हो गया, subsequent recovery of any expense, देखो लॉ में क्या लिखा है, एनी एक्सपेंस मतलब बैड डेट्स से कुछ भी। सेंटेंस सुनो, subsequent recovery of any expense, ये देख शैल बी टैक्सेबल, मतलब वो इनकम में ऐड होगा। इफ सच एक्सपेंस, ये देखो was allowed as deduction in past. Okay समझा तो बताओ, इनकम टैक्स का रिफंड आ गया, इनकम टैक्स भरा था रिफंड आ गया, रिफंड तो रिफंड रिकवरी हो गया ना। लेकिन क्या बोलना चाहिए भाई, इनकम टैक्स तो ये देख माइनस करने ही नहीं मिलता, तो उसका रिकवरी ऐड भी नहीं होगा। अरे भाई इनकम टैक्स मालूम है डिसअलाउड है, शिट याद ही नहीं है। सेक्शन 40 छोटा ए, फोर्टी छोटा है में था income tax wealth tax not allowed, तो इनकम टैक्स वेल्थ टैक्स भरोगे तो स्क्रीन पर देखो माइनस करने ही नहीं मिलता, तो उसका रिफंड हुआ तो ऐड भी नहीं होगा। लेकिन पता है कितने लोग इसमें मेरे से आर्ग्यू करते हैं, सर इनकम टैक्स रिफंड इधर ऐड नहीं होगा तो किधर तो दिखाना पड़ेगा ना, इनकम फ्रॉम अदर्स हो किधर तो दिखा। मैं क्या बोलता, क्यों दिखाना, इनकम ही नहीं है, मेरा ही भरेला पैसा मेरे को मिला, किसका इनकम है? इनकम टैक्स रिफंड कब होता है? जब हमने ही हमारे पैसे गलती से जो ज़्यादा भरे थे अपने को वापस मिला ना, और अपना पैसा अपने को वापस मिला तो इनकम थोड़ी है। सी जीएसटी रिफंड तो क्या है, जीएसटी रिफंड भी इनकम नहीं, लेकिन वो माइनस करके बैठे थे ना, उसको ऐड करके पलटी मारना पड़ता है। हाँ, इन इनकम टैक्स रिफंड पे जो ब्याज मिलता है ना, वो एक एक्स्ट्रा इनकम है। सी रिफंड तो अपना ही भरा हुआ अपने को मिला बोला ना, लेकिन उसके ऊपर जो इंटरेस्ट मिला ना तो वो इनकम है, बट वो इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज है, वो बिजनेस में नहीं आएगा। क्यों? क्या ये अपना धंधा है? गवर्नमेंट को टैक्सेस ज्यादा भर भर के रिफंड में ब्याज कमाओ, ये धंधा होता है किसी का? तो ये रिफंड्स पे जो ब्याज आता है ना, वो इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस है। लेकिन अभी मैं ऊपर के मलाई की बात नहीं कर रहा हूं, मलाई मतलब ब्याज का, मैं तो प्लेन प्रिंसिपल रिफंड का बात कर रहा हूं। तो रिफंड का बताओ क्या इफेक्ट आएगा? इनकम टैक्स वेल्थ टैक्स जैसा है तो, तो भरते टाइम माइनस ही नहीं होता, तो ये देखो माइनस ही नहीं होता, रिफंड ऐड भी नहीं होगा। लेकिन जीएसटी हो गया, कोई भी ऐसा कोई टैक्स है जो हमने माइनस किया था तो रिफंड ऐड भी होगा। और भी ऐसा एग्जाम्पल हो सकता, सुनो जनरल है ना तो मुझे बहुत सारे एग्जाम्पल देके फील देना पड़ेगा। ये देखो मैंने पास्ट में कुछ एडवर्टीजमेंट का खर्चा किया था, देखो ना एक लाख का एडवर्टीजमेंट का खर्चा और उसका डिडक्शन भी ले चुका हूं, लेकिन पता है बाद में मैंने ना दो तीन साल के बाद एडवर्टाइजर को नाराजगी बताई, तू बहुत सड़ा हुआ काम किया मेरा, कितनी गंदी एडवर्टीजमेंट की थी, मैंने तो देखो एक लाख रुपया दे दिया है, अब मैं कुछ कर तो नहीं सकता, लेकिन तूने बहुत घटिया काम किया था, मैं आगे से तो तेरे से काम ही नहीं कराऊंगा। तो पता है एडवर्टाइजर को भी गिल्टी फील हुआ, यार मैंने अच्छा सर्विस नहीं दिया क्लाइंट को। तो उसने क्या बोला, चलो आपने मेरे को एक लाख पहले दिया था ना, उसमें से आपको पच्चीस हजार वापस देता हूँ बस, लेकिन रिश्ता मत बिगाड़ो यार। अरे बिजनेस में कोई रिलेशन स्पॉइल नहीं करना चाहता ना। लेकिन सुनो मैं तो एक लाख माइनस करके बैठा हूं, लेकिन advertiser out of guilty conscious feeling मेरे को पच्चीस हजार वापस दे रहा है।
तो वापस आया तो इनकम में ऐड बैक हो जाएगा। अरे मैं अज्यूम कर रहा हूं कि मैं एक लाख पहले माइनस कर चुका था, लेकिन भविष्य में मुझे एडवर्टाइजर ने पच्चीस हजार वापस दे दिए तो वो भी इनकम में ऐड हो जाएगा, वो भी रिकवरी हो गई ना कि अपने एडवर्टाइजमेंट के नाम का जो पैसा दिए थे वापस आ गया। वो वापस क्यों आया? क्योंकि एडवर्टाइजर को हमने कंप्लेंट्स किया कि तेरा काम बकवास था, अच्छा नहीं था, ये नहीं था, वो नहीं था, तो उसने भी अपने आप को गिल्टी मान के मुझे पैसे दे दिए। मतलब सेम ईयर में नहीं हुआ, ये डिफरेंट ईयर में ट्रांजेक्शन हुआ है। अरे I am just trying to create the माहौल ऑफ रोट। ये देखो रिकवरी, कंक्लूजन बताओ ना, चाहे बैड डेट रिकवर हो कि कुछ और रिकवर हो, रिकवरी का कॉमन रूल क्या है कि अगर तुमने पहले माइनस किया था तो उसको ऐड करना पड़ेगा, लेकिन माइनस ही नहीं किया था तो ऐड भी नहीं होगा। फर्क इतना है, बैड डेट रिकवरी तो फोर्टी वन फोर, कुछ और रिकवरी तो फोर्टी वन वन, खत्म। लंबी सांस लो। अब है ना, जैसे फोर्टी वन फोर याद आया तो फोर्टी वन वन कैसे डुप्लीकेट था पूरा, उसी तरह मेरे को तुम फोर्टी वन टू बताओगे ना तो तुमको मैं फोर्टी वन थ्री बताऊंगा, डिटो सेम है। तुम लोगों को पता है फोर्टी वन टू याद है, फोर्टी वन टू याद आ गया तो फोर्टी वन थ्री चुटकी में हो जाएगा क्योंकि सेम है। ये तुमको सेम फील हुआ कि नहीं बताओ ये? तो ऐसा फोर्टी वन टू और थ्री भी सेम है। फोर्टी वन टू क्या था बताओ? ए, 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 एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, हाँ। ओके सी ये देखो ना, जल्दी देखो, फोर्टी वन टू याद करो। तुम लोग को मेमोरी लॉस हो रहा है ना तो मैं याद दिला रहा हूँ। मेरे पास है ना तुम्हारे साथ बिताए हुए हर वक्त का प्रूफ पड़ा है। वेरी गुड, वेरी गुड, कोई कोई लोगों को याद है, very good, keep it up. कितने अच्छे होशियार बच्चे होते हैं आजकल के यार। एक सेकंड, किधर गया किधर गया, याद आया कुछ पुराने दिन याद है? ऐसे कुछ पढ़ाया था पावर यूनिट्स, तो सी उसमें ये तीन केस थे। ये एक बार फटाक से याद कर लो, फिर दो मिनट में हो जाएगा। लुक खाली केस वन याद कर लो, चलेगा। केस वन में क्या था? सेलिंग प्राइस एक सौ पाँच था और डब्ल्यू डी बी कितना था? एटी। कंपेयर करके इतना है पच्चीस। फिर इसमें क्या करते, पाँच रुपया कैपिटल गेन जो कॉस्ट के ऊपर था, बाकी का बीस रुपया इनकम फ्रॉम बिजनेस, ऐसा पढ़ाया था, याद है? ये लो, ये देख लो, ढंग से लिखा हो, देख लो, ये देखो, ये था ना ये।
एंड फिर मैंने बताया था, देखो पिछले दो साल में हमने दस दस रुपए का डेप्रिसिएशन का डिडक्शन लिया था, वही चीज इधर एडबैक हुआ है। और एडबैक क्यों? गवर्नमेंट बोलती है भाई तेरी गई हुई कॉस्ट वापस आ गई तो हम भी हमारा दिया हुआ डिडक्शन वापस ले रहे, हिसाब बराबर, बैलेंस, बैलेंसिंग चार्ज। लेकिन बीस रुपए को पलटी मारा है, अपने को जो कॉस्ट के ऊपर पांच रुपया मिला ना, वो कैपिटल Gains, याद आया? सेम चीज you have to do if scientific research वाला एसेट बेचा तो, लेकिन सेक्शन अलग है, फोर्टी वन थ्री खत्म हो गया। मैं बोलूंगा इतने में भी एक्चुअली खत्म हो जाता समझदार बच्चे के लिए, मतलब तुम लोग के लिए। तो फोर्टी वन थ्री क्या है मालूम है? डिक्टो सेम एज फोर्टी वन टू। ये देखो ये चीज सेम है, लेकिन फर्क इतना है कि ये पावर यूनिट वालों ने एसेट बेचा था ना, स्ट्रेट लाइन वाले, अभी साइंटिफिक रिसर्च का एसेट बेचा है। बेचो साइंटिफिक रिसर्च का एसेट बेचो ना, अरे एक माहौल बना ऐसा, साइंटिफिक रिसर्च का एसेट मैंने बेचा है, ये देख लिखा है साइंटिफिक रिसर्च एसेट को बेचा है। तो मेरे को बताओ उसका वर्किंग कैसे होगा। एक रिसर्च वाला एसेट है, मान लो उसकी कॉस्ट है सौ रुपया और उस पर मुझे deduction under section thirty five hundred percent deduction मिलता उसका, और उसका डब्ल्यू डी वी नील। अरे मतलब जिस तरह पावर यूनिट वाले एग्जाम्पल में कैसा था, डब्ल्यू डी वी अस्सी रुपया बचा था ना, क्योंकि उधर तो स्ट्रेट लाइन मेथड से डेप्रिशिएट कर रहे थे, लेकिन इधर तो फुल कॉस्ट डिडक्शन मिलता साइंटिफिक रिसर्च का। ये देख स्टेटमेंट में माइनस भी कर रहा हूं, ये क्या है डिडक्शन अंडर सेक्शन थर्टी फाइव। ये देख इधर हाँ बोलते हुए आगे बढ़ूंगा, डिडक्शन मिलता है ना। लेकिन अब मान लो ये रिसर्च वाला एसेट को हमने एक सौ पाँच में बेचा, अरे मैं सेम फिगर रखना चाहता हूँ एक सौ पाँच, तो अपना वर्किंग का तरीका याद करो, compare selling price with W D V, W D V zero है इसका, तो प्रॉफिट कितना हो गया एक सौ पाँच। एंड फिर इसमें कॉस्ट के ऊपर जो पाँच मिला है वो कैपिटल Gains, और बचा कितना इधर देखो, बचा कितना है एक सौ पाँच में से पाँच कैपिटल गेन है तो कितना बच रहा है सौ। ये जाएगा, ये देख इधर, देख इधर किधर जा रहा है, देख तो किधर जा रहा है, इनकम फ्रॉम Business में ऐड होगा वन हंड्रेड। लॉजिक क्या लूं, ये देख लॉजिक देखना इधर कनेक्शन बेटा। गवर्नमेंट बोलती है भाई तेरे को तो हमने सौ रुपए का डिडक्शन दिया था, लेकिन तेरे गए हुए पैसे तो वापस आ गए, ऊपर पांच रुपए एक्स्ट्रा भी मिला है, चल पांच को भेज कैपिटल गेन, लेकिन तेरा सौ जो गया था वापस आ गया, तो हम भी हमारा दिया हुआ डिडक्शन वापस ले रहे। कैसे? एड बैक करके अंडर सेक्शन 41(3। अरे सेम है, फर्क इतना, पावर यूनिट वालों का वो दो साल का डेप्रिसिएशन एड बैक हो गया था और इसको तो फुल कॉस्ट डिडक्शन मिला था, फुल कॉस्ट एड बैक हो गया। अरे ये देखो क्या किया मैंने, वर्किंग समझा, इसकी डब्ल्यू डी वी नील क्यों समझा ना, फुल कॉस्ट डिडक्शन मिल चुका है। तो सी इधर मैं एक अच्छा इफेक्ट देने के लिए लिख देता हूँ, अपने डिडक्शन कितने लिए थे, हंड्रेड अंडर सेक्शन 35, और ये कब हुआ था, ये कब हुआ था, पास्ट में। अरे ऐसा मान लो ये पास्ट में हुआ था, लेकिन इस ईयर में बेचा है, एक्चुअली सी बेचा तो कितने में, देखना यार 105 बेचा 105 में ना यार, लेकिन ऊपर ऐड कितना करेंगे, ऐड 100 ही करेंगे, और वो पांच रुपया किधर गया, एक से ऐड का सेक्शन क्या लिखूं, सॉरी 41(3, पांच किधर जाएगा, capital Gains. Do you agree with, ऐसा होना चाहिए। लेकिन अब सुनो, ये पॉइंट सुन के ऐसा लगना चाहिए सर ऐसा तो सेक्शन 35 एडी में भी होना चाहिए। जिस तरह साइंटिफिक रिसर्च के एसेट का फुल कॉस्ट डिडक्शन मिलता है, 35 एडी में भी तो फुल कॉस्ट मिलता है, तो 35 एडी में भी ऐसा होना चाहिए। लेकिन 35 एडी में ऐसा नहीं हो रहा है। There is a flaw in the law, there is a flaw, मतलब मिस्टेक है इन दी लॉ। 35 एडी में क्या होता है बताओ, तुम लोग को याद नहीं है ना, तुम लोग को मेरे को सब याद दिलाना पड़ता है। मैं दिखाता हूँ, मेरे पास सबूत पड़ा है। ये क्या लिखा था 35 एडी के लिए, पढ़ ये सेंटेंस को पढ़, क्या लिखा था, क्या लिखा था पढ़ो। Amount received on sale और disposal of asset in respect of it deduction was claimed under 35 AD. और अमाउंट रिसीव्ड म्हणजे what you know, full sale price. और फुल सेल प्राइस मतलब मालूम है क्या है, 105 मेरे एग्जाम्पल में। अरे एक्ट में ये मेरी नोट्स है, लेकिन एक्ट में से लिखा हुआ है ना अमाउंट रिसीव्ड ऑन सेल। तो what do you mean by amount received on sale in my 105 वाला एग्जाम्पल, 105 तो मतलब 105 मतलब पता है क्या होना चाहिए 35 एडी का, ये देखो जल्दी देख, थर्टी फाइव एडी होता ना तो ये देख, यही चीज जो मैंने इधर की है ना, उसके बदले इधर एक सौ पांच आएगा, which is logically incorrect. Wrong क्यों बताओ? अरे जो कॉस्ट के ऊपर का मिला वो तो कैपिटल गेन में आना चाहिए ना यार। चलो सौ तक तो अपने डिडक्शन ले लिए थे, उतना पलटी मारने का होता है सौ, लेकिन ऊपर का पांच तो कैपिटल गेन में जाना चाहिए था ना। अरे लॉजिकली ऐसा होना चाहिए। मैं तुमको कानून की मिस्टेक पॉइंट आउट कर रहा हूं, तुम लोग मेहरबानी करके एग्जाम में होशियारी मत मारना। तुम लोग थर्टी फाइव एडी के लिए क्या करोगे, एक सौ पाँच में बेचा हो कि एक सौ नौ में बेचा हो, फुल सेल प्राइस ऊपर ऐड कर देना। और इनफैक्ट उसका तो सेक्शन भी अलग है ट्वेंटी एट। सी मैं कंपेयर, मेरी फीलिंग समझ, दो ही ऐसी जगह है ना जहां आपने फुल कॉस्ट डिडक्शन लिए थे, एक साइंटिफिक रिसर्च था और थर्टी फाइव एडी कोल्ड चेन वालों का। तो साइंटिफिक रिसर्च का तो सेक्शन है ना फोर्टी वन थ्री, तो उसमें क्या करोगे बताओ? साइंटिफिक रिसर्च में क्या करोगे? Power unit style. Scientific research में क्या करना है? पावर यूनिट स्टाइल। और पावर यूनिट स्टाइल क्या था? सेलिंग प्राइस डब्ल्यूडीवी कंपेयर कर, आंसर आएगा, लॉस आएगा तो टर्मिनल डेप्रिसिएशन, लेकिन इधर लॉस नहीं आ सकता है कि साइंटिफिक रिसर्च वाले एसेट का तो डब्ल्यूडीवी जीरो हो गया है। अरे तो जीरो को एक रुपए में बेचा तो भी प्रॉफिट होगा ना यार। जैसे पावर यूनिट में मैंने कैसे तीन केस बनाए थे, पावर यूनिट में मैंने तीन केस बनाए थे ना, तो इधर तीन केस नहीं बन पाएंगे। देखो तो पावर यूनिट के तीन केस कौन से थे? एक से है ना, पावर यूनिट में तीन केस था ना, ऐसा तीन केस साइंटिफिक रिसर्च का बन सकता है नहीं, क्योंकि साइंटिफिक रिसर्च की तो डब्ल्यू डी वी ही जीरो हो जाएगी, फुल कॉस्ट डिडक्शन मिलता है, तो डब्ल्यू डी वी नील, तो अपना ऐसा वाला केस नहीं बन सकता, लेकिन ये दो केस तो बन सकता है ना। तो सुनो मैं एनालाइज कर रहा था, लुक here, scientific research वाला एसेट और एडी वाला, रिसर्च वालों का क्या करेंगे? पावर यूनिट स्टाइल। लेकिन फर्क ये है कि पावर यूनिट स्टाइल में तीन केस थे ना, वो ये केस नहीं बनेगा, बट ठीक है ना, नहीं बनेगा तो नहीं बनेगा। Technique is this power unit वाली जो पहले पढ़ाई थी, लेकिन ये साइंटिफिक रिसर्च है। थर्टी फाइव एडी में भी ना आइडियली ऐसा ही रखना चाहिए था कानून को, मतलब उनको फोर्टी वन थ्री के अंदर ही डाल देना था एक्चुअली, लेकिन लॉ ने थर्टी फाइव एडी क्या है, थोड़ा नया टाइप का सेक्शन है ना, नया मतलब अभी तो पूरा दो हज़ार नौ में आया था, लेकिन थर्टी फाइव एडी में इन लोग ने ऐसा नहीं रखा है। फोर्टी वन थ्री तो सदियों पुराना है, तो उनको एक्चुअली ये भी फोर्टी वन थ्री में डाल देना चाहिए था, लेकिन इन लोग ने क्या लिखा है ट्वेंटी एट में, और उधर क्या लिखा है फुल सेल प्राइस। अरे तो क्या करें, पूरा एक सौ पाँच डाल दो।
मेरे को बता, साइंटिफिक रिसर्च वाले ने अगर इतने में बेचा होता तो सेलिंग प्राइस 96 और साइंटिफिक रिसर्च वाले का डब्ल्यू डी वी तो जीरो ही होता है ना, तो पूरा 96 मतलब ये एक्चुअली फुल सेल प्राइस ही है, इनकम फ्रॉम बिजनेस में जाएगा अंडर सेक्शन 41(2। मतलब मैं नोटिस क्या कर रहा हूँ, साइंटिफिक रिसर्च में भी पूरी सेल प्राइस ही एक्चुअली इनकम फ्रॉम बिजनेस बन जाती है, लेकिन a scenario where selling price cost के ऊपर है तो ऊपर का कैपिटल गेन जाना चाहिए ना, ये चीज का ख्याल 35 एडी में नहीं रखा है। लेकिन एक बात बताऊं, मैं खाली ये नुक्स तो निकाल रहा हूँ, लेकिन रियल लाइफ में पता ये केस बनेगा ही नहीं। घिसे पीटे एसेट को तू कॉस्ट के ऊपर में कैसे बेचेगा? 35 एडी वाले ने घिस घिस के एसेट को बेचा तो कोई कॉस्ट के भी ऊपर भी के उसकी संभावना ही नहीं है, क्योंकि इसी संभावना में मिस्टेक आ रही है लॉ की कि कॉस्ट के ऊपर का कैपिटल गेन जाना चाहिए, लेकिन ऐसा होता ही नहीं है। यूजुअली पता है 35 एडी वाले ने रगड़ रगड़ के एसेट को बेचा होगा तो इतने में बिका होगा। अरे इतने में बिका होगा तो, तो पूरी selling price income from business जा ही रही है ना, और 35 एडी में भी तो वही है। अरे I am just matching and explaining. ये चीज़ सी तुम लोग को अभी नहीं आएगा माइंड में कि क्लास में तो क्या पढ़ते टाइम बेमन से बैठे हो, लेक्चर खत्म हो, लेकिन बाद में जब खुद को बत्ती जगती ना पढ़ना है तब ये सब डाउट आते हैं। तो क्या बोला बताओ, फाइनली बताओ क्या करना है। साइंटिफिक रिसर्च वाले का क्या करोगे, 35 एडी का क्या करोगे बताओ। साइंटिफिक रिसर्च हुआ तो पावर यूनिट की स्टाइल में कर दो, और 35 एडी है ना तो फुल सेल प्राइस 28 में ऐड अंडर सेक्शन 28। ओके, एक्चुअली तो पता है, सुनो, जैसे साइंटिफिक रिसर्च का मैंने क्या बोला, क्या एक बार बताओ, साइंटिफिक रिसर्च का क्या बोला, पावर यूनिट स्टाइल में करना है ना। एक्चुअली कोई भी आड़ा टेढ़ा एसेट होता है ना उसको पावर यूनिट स्टाइल में करना है। टेलीकॉम लाइसेंस, टेलीकॉम लाइसेंस बेचा तो मैं क्या चाहता हूँ मालूम, सुनो, जो भी विचित्र अतरंगी एसेट होते हैं ना उनकी सेल पावर यूनिट स्टाइल से ही चलती है। सेक्शन इन लोग ने 41(3 साइंटिफिक रिसर्च के लिए बोल के खोला है, लेकिन मैं बच्चों को क्या बोलता हूं, तुम लोग जनरलाइज कर दो बच्चों। क्या जनरलाइज करना है, जैसे टेलीकॉम लाइसेंस है, याद कर टेलीकॉम लाइसेंस का डिडक्शन कैसे मिलता है, इक्वल इंस्टॉलमेंट। तो लाइसेंस अगर 10 साल का मिला है तो हर साल 10-10 रुपए का डिडक्शन मिलता होगा, लेकिन बीच में लाइसेंस बेच दिया तो अरे तो कैसा करेंगे, ये तो सेम स्टाइल में हो जाएगा, जितने में बेचा सेलिंग प्राइस और प्रेजेंटली उसकी डब्ल्यू डी वी क्या है वो समझ जाना इतने में, अभी बोलने की जरूरत नहीं होनी चाहिए। जो भी एसेट अतरंगी होता है, वो अतरंगी मतलब जिसपे साधारण डेप्रिसिएशन नहीं आता है, telecom licence, family planning expenditure में था ना मैं, ये देखिए, देखो अभी ताजा है तो फैमिली प्लानिंग एक्सपेंडिचर में कैसा था ये देखो, ये देख फैमिली प्लानिंग का एक्सपेंडिचर का था ना, इधर इधर ही था, देखो किधर गया, ये देखो आया। फैमिली प्लानिंग एक्सपेंडिचर में अपने बिल्डिंग लिए थे, फाइव इक्वल इंस्टॉलमेंट्स था, तो ये भी अतरंगी एसेट हो गया। अरे मैं अतरंगी किसको बोल रहा हूँ, जिसपे नॉर्मल डेप्रिसिएशन नहीं आ रहा है, क्योंकि सी जिसपे नॉर्मल डेप्रिसिएशन आएगा उसको बेचोगे तो ब्लॉक में लेस हो जाएगा। अरे ये एनालिसिस कितने लोग के दिमाग में है ही नहीं। ये देखो मस्त चार्ट बन रहा है, देखो सादे एसेट को बेचते हैं ना तो opening W D V add purchase less sale block में से ही लेस कर दो। लेकिन कोई भी आड़ा टेढ़ा एसेट है, जैसे कि फैमिली प्लानिंग के मेरे एग्जाम्पल में ये बिल्डिंग आड़ा टेढ़ा क्यों हो गया, क्योंकि इस पे नॉर्मल डेप्रिसिएशन थोड़ी फाइव इंस्टॉलमेंट्स है ना, तो ऐसी विचित्र चीज़ों को बेचोगे ना तो पावर यूनिट स्टाइल। ओके, तो मेरे को बताओ, ये बिल्डिंग है ना, ये वाली बिल्डिंग ले लो, सौ रुपये की थी और उस पर फाइव इंस्टॉलमेंट्स कितना होता है, फाइव इंस्टॉलमेंट्स में डिडक्शन लूंगा तो सौ डिवाइड बाय पाँच कितना होता है, ट्वेंटी। तो देखो ट्वेंटी का डिडक्शन लिया है ना, फिर वापस ट्वेंटी का डिडक्शन लिया, दो साल के बाद उसका डब्ल्यू डी वी साठ हो गया। अब उसको अचानक बेच दिया, कोई फैमिली प्लानिंग करने की जरूरत नहीं, बेच दो बिल्डिंग को। अरे बेच दिया, एक सौ पांच में बेचा, चलो अरे एक सौ पांच में बेचा तो क्या करेंगे, सेलिंग प्राइस एक सौ पाँच, डब्ल्यू डी वी साठ, कितना आया फोर्टी फाइव, और इससे कॉस्ट के ऊपर का पांच रुपया कैपिटल गेन, बाकी का चालीस income from business under which section, section नहीं है इसका, तो वही सेक्शन थर्टी सिक्स वन में था ये। सी कभी भी कोई डिडक्शन विड्रॉ होता है ना तो जो सेक्शन में मिला था उसी में विड्रॉ होता है, if the law is silent. ये डिडक्शन विड्रॉ और ऐसा क्यों बोला है? अरे चालीस रुपया वही तो है जो पास्ट में डिडक्शन लिया था, लेकिन गवर्नमेंट क्या बोलती, तेरे पैसे गए हुए वापस आ गए तो हम लोग भी एड बैक करेंगे। तो इसका खाली सेक्शन थर्टी सिक्स वन ही बोलना चाहिए सी वाई एफ आर वाला। तो ये सुनो सुनो कंक्लूजन देखना, ये देखो एसेट्स एक अच्छा चार्ट जैसा बना रहा हूँ, देखो ध्यान से देखना, बहुत काम की चीज़ है। ये देखो, ये देखो इधर मैं कहाँ लिख रहा हूँ, लुक here.
हम्म, टैक्सेबल अंडर सेक्शन 36(1, 36(1 में ही लिखा है कि उसको ऐड करना पड़ेगा ऐसा कुछ नहीं। वो 40 rupees sale of family planning वाला asset, deduction claimed in past 40 वो। ये देखो इधर देखो, एक अच्छी रिसर्च हो गई है। ये देखो ना, मैं कुछ लिख रहा हूँ, प्लीज मेरी मदद करो। एसेट्स दो टाइप के होते हैं, बताओ क्या? नॉर्मल एसेट और स्पेशल एसेट्स। अतरंगी तो नहीं बोल सकता, स्पेशल एसेट्स मतलब जिसके लिए स्पेशल रूल है, स्पेशल रूल वाले asset. What do you mean by special rule वाले एसेट? हिम्मत है तो मेरे को बताओ स्पेशल रूल वाले कितने एसेट्स है, टॉप टू बॉटम बताओ। देखो हाँ, थर्टी, थर्टी वन, थर्टी टू में तो थर्टी थ्री में नहीं था, थर्टी फोर, थर्टी फाइव एक स्पेशल रूल वाला है, थर्टी फाइव एडी स्पेशल रूल वाला है, टेलीकॉम लाइसेंस स्पेशल रूल वाला है, स्पेक्ट्रम स्पेशल रूल वाला है, एग्रीकल्चर एक्सटेंशन प्रोजेक्ट, मैं एक इंस्टीट्यूशन बना रहा हूँ जहाँ बच्चों को डीटी नहीं खेती पढ़ाऊँगा, तो खेती पढ़ाने में जो होता है उसका मतलब फुल कॉस्ट डिडक्शन मिलता है। अरे एग्रीकल्चर एक्सटेंशन प्रोजेक्ट में भी तो फुल कॉस्ट डिडक्शन था, तो उसमें भी अगर एग्रीकल्चर एक्सटेंशन में कोई एसेट्स इन्वॉल्व है, हाँ उसमें बिल्डिंग का डेप्रिसिएशन मिलता है, तो वो उसको मैं साथ नॉर्मल एसेट लूंगा, लेकिन उनको जो फुल कॉस्ट मिलता है तो स्पेशल हो गया। स्किल डेवलपमेंट प्रोजेक्ट में भी स्पेशल एसेट्स होते हैं। फिर फैमिली प्लानिंग 5 इक्वल इंस्टॉलमेंट में इतने ही है, मैंने सब गिना डाले। अरे इनको मैं क्या बोल रहा हूं, अतरंगी एसेट्स, जो इंग्लिश में लिखूं तो कैसे लिखने का, स्पेशल रूल वाले एसेट्स। अब बताओ ना इफेक्ट बताओ, मजा आएगा। देखो अभी इसमें अगर नॉर्मल एसेट की सेल हुई तो अरे तो इफेक्ट क्या आएगा बताओ। तो ये देखो क्या इफेक्ट आएगा, ओपनिंग डब्ल्यू डी वी। अरे नॉर्मल एसेट्स का तो ब्लॉक बनता है ना यार, एड परचेजेस, बाद में ये देखो क्या कर रहा हूं, लेस सेल्स की तरह माइनस हो जाता है। ये चीज बताने से समझा, ये नॉर्मल एसेट्स हुए तो, लेकिन इन अतरंगियों का क्या करना है, इन अतरंगियों के लिए क्या है, इनको अगर बेचा, ये देखो इनको अगर सेल किया तो क्या होगा, पावर यूनिट स्टाइल। ये बाबूराव का स्टाइल है, बोलते हैं ना पावर यूनिट बाबूराव का स्टाइल, तो इधर पावर यूनिट स्टाइल। और पावर यूनिट स्टाइल कौन सी थी याद है? पावर यूनिट स्टाइल कैसी थी? देखो, compare selling price with W D V, इसमें अगर लॉस हुआ तो टर्मिनल डेप्रिसिएशन था, प्रॉफिट हुआ तो दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, थोड़ा कैपिटल गेन थोड़ा इनकम फ्रॉम Business. अरे मतलब ये वही चीज़ है, लिखने की जरूरत नहीं है, बट वो पावर यूनिट स्टाइल बता रहा हूँ। लेकिन पता है इधर एक जन को हम लोग थोड़ा अलग ही रखते हैं, सौतेला ट्रीटमेंट उसका। थर्टी फाइव एडी का सेल हुआ ना, थर्टी फाइव एडी वाले का, तो उसको full selling price under section twenty eight add कर दो। ये जो मैंने रिसर्च की है ना, ये कहीं ना कहीं लिख देने चाहिए। लेकिन सुनो, पावर यूनिट स्टाइल मैंने बोला है ना, इधर पावर यूनिट स्टाइल में अगर वो पावर यूनिट वाला ही होगा तो फोर्टी वन टू लिखते हैं ना, लेकिन रिसर्च वाला है तो फोर्टी वन थ्री। और कोई अतरंगी येड़ा एसेट होगा ना तो रिस्पेक्टिव सेक्शन, जैसे टेलीकॉम लाइसेंस बेचते हैं ना, एक से एक सेकंड प्रिंटिंग मिस्टेक हो गया, ये थर्टी फाइव एडी। अरे तो पावर यूनिट स्टाइल में ना स्टाइल सेम है, लेकिन कोई सेक्शन पूछे तो पावर यूनिट में तो फोर्टी वन टू था, रिसर्च है तो फोर्टी वन थ्री, और बाकी अतरंगियों के लिए अपना अपना रिस्पेक्टिव सेक्शन। अरे ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इतना फंडा कितने लोगों का क्लियर ही नहीं होता है, क्योंकि सी इधर थोड़ा एक्स्ट्रा सोचना पड़ रहा है ना, बोलते हैं ना बियॉन्ड द कॉर्नर्स, मतलब लिमिट आर, नहीं तो क्या है लॉ के दायरे में तो खाली इतना ही है, फोर्टी वन थ्री बोल के छोड़ दिया उसका खत्म। ये देखो एक मस्त चीज बताओ, इधर देखो, लुक हियर, ये देखो अच्छी चीज है, फोर्टी वन वन, हम्म, फिर फोर्टी वन फोर ये जोड़ी थी, फिर फोर्टी वन टू और फोर्टी वन थ्री ये भी जोड़ी है। देखो मेरी, मेरी याद करने स्टाइल देखो कैसी है, देखो recovery recovery sale sale, recovery recovery sale sale, recovery recovery sale sale. क्या बोला? Recovery recovery sale sale, sale sale किसके लिए बोला मैं? देखो मैं जो लिख रहा हूं उस पर गौर करो ना, रिकवरी रिकवरी सेल सेल, लेकिन सी फर्क क्या है, एक बैड डेट रिकवरी था तो एक जनरल रिकवरी है, फिर सेल सेल में एक पावर यूनिट वाले का सेल है तो एक रिसर्च वाले एसेट का सेल है। लेकिन याद कैसे करने का? रिकवरी रिकवरी सेल सेल। एक बात बताऊं, सुन, सेल भी एक किस्म की रिकवरी है। अरे आज सेल भी एक तरह का रिकवरी तो होता है। सेल में क्या होता है? एसेट में डालेला पैसा वापस आ गया, वो भी रिकवरी। अरे इनफैक्ट पता है पूरा 41 का सेक्शन इज फॉर रिकवरी। और ये देख मस्त चीज बता रहा हूं, रिकवरी में क्या होता है प्लीज देखना, अपने गए पैसे वापस आते, इनफैक्ट वो इनकम ही नहीं है, मेरा ही गएला पैसा वापस आया तो इनकम ही नहीं है ना। लेकिन लॉ ने ये देखो क्या बोला है, डीम्ड बिजनेस इनकम, हम इसको इनकम डीम करेंगे, भले तेरा ही गएला पैसा वापस आए, लेकिन दोस्त तू पहले माइनस करके बैठा था तो ऐड भी करना पड़ेगा। अरे पूरा 41 का तुमको थीम ही नहीं समझा है। 41 का पूरा सेक्शन खोल के बोल क्या रहे मालूम है? देखिए भाई, जीवन में कई बार ऐसा होता है कि तुम्हारे पैसे गए रहते और तुम माइनस भी करके बैठ गए होते, लेकिन वो पैसा वापस आ गया तो वापस ऐड बैक करने का। कोई बोले नहीं ये तो हमारा ही पैसा हमको मिला है, मालूम है तुम्हारा ही पैसा तुमको मिला है, इनकम नहीं है, बट इसको हम इनकम अज्यूम करेंगे कि तुम्हारा पैसा गया था तो माइनस किए थे ना, तो पलटी भी मारने का। एक्चुअली सी ये सब में तुमको लग रहा है डिडक्शन विड्रॉ हो रहा है। सी जैसे जनरल रिकवरी का एग्जाम्पल था जीएसटी रिफंड, जीएसटी माइनस किया था एड बैक हो गया। जल्दी देख, bad debt recovery bad debt minus किया था एड बैक हो गया। पावर यूनिट वालों ने 2 साल का डेप्रिसिएशन माइनस किया था, याद कर मेरे एग्जाम्पल में 10-10 करके 2 साल का डेप्रिसिएशन माइनस किया था, वो एड बैक हो गया। रिसर्च वाले ने फुल कॉस्ट 100 रुपया माइनस किया था, एड बैक हो गया। मतलब सब में क्या हुआ है, अपने जो डिडक्शन लिए थे वो पलटी हो गया, जबकि इनमें क्या अपने खुद के ही पैसे गए हुए आए ना, तो although it's not an income but deemed as income. अब देखो हिम्मत है तो बताओ, गवर्नमेंट ने इनकम के लिए दो दो सेक्शन क्यों खोले, एक 28 एक 41। एक सेक्शन से काम चल सकता था, लेकिन गवर्नमेंट ने बोला नहीं, एक सेक्शन हम रियल इनकम के लिए खोलेंगे 28 और एक डीम्ड इनकम की खोलेंगे। बॉस इतना इंसाइट किसी को नहीं होता यार, समझ लो ना ध्यान से, इतना किसी को नॉलेज ही नहीं होता। दो सेक्शन क्यों खोला है? 28 खोलते टाइम गवर्नमेंट के माइंड में क्या था, अरे भाई ये तो मेन रियल इनकम है। रियल मतलब क्या है, जिसमें नया नया पैसा आता है। जैसे मुझे तुमसे फीस मिलती है तो मेरे पास कोई नया पैसा आ गया। लेकिन 41 में क्या होता है, नया पैसा के अपना ही गैला आता है।
अरे 41 में अपना ही गैला आता है। इससे गवर्नमेंट ने क्या बोला, देखो कुछ नए नए पैसे आएंगे ना तो उसका हम जिक्र 28 में करेंगे, लेकिन तुम्हारे गैले तुमको आएंगे तो 41। बोले ये मोटा मोटी ऐसा, लेकिन इतना सुन के ना कोई कोई लोग बोले नुक्स निकालते, सर एक सेकेंड, आपने क्या बोला 28 में सब नया नया इनकम है, कैसा? 28 में ड्यूटी ड्रॉबैक था, ड्यूटी ड्रॉबैक तो अपना ही भरेला अपने को मिला है। उसे इतना माइन्यूटली नहीं देखने का रे। वो लॉ क्या है, बनाते टाइम एक अलग मेंटालिटी होती है, लेकिन लॉ क्या है, हर साल बजट आता है, बजट आता है, उसका रूप अलग अलग शेप बिगड़ जाता है वो। अरे लॉ कोई एक ही दिन में थोड़ी ड्राफ्ट हुआ था, 28 41 बहुत सालों पहले पैदा हुए थे, लेकिन अमेंड होते होते आज उसका ऐसा शेप हो गया है ना कि कोई क्रिटिसाइज कर सकता है कि नहीं 28 में भी डीम्ड इनकम्स थी। लेकिन छोड़ो ना, इतना क्यों सीरियसली ले रहे हो। मोटा मोटी गवर्नमेंट का इंटेंशन क्या था मालूम है? एक ऐसा कोई इनकम सेक्शन खोलो जिसमें सब रियल इनकम हो और वो है 28, और एक ऐसा सेक्शन जिसमें सब अपने ही गैला अपने को मिला है, अपने ही गैला अपने को मिला है, वो 41 है डीम्ड इनकम। तुरंत है ना अपने नोट्स में काम करो, ये देखो ये चीज अब भी तुरंत का तुरंत लिख दो। ये देखो ये वाला पेज निकालना, देखो ये वाला कौन सा मालूम है, first page income from business का फर्स्ट पेज, समरी वाला पेज। अरे नोट्स है ना अपने प्रिंटेड, प्रिंटेड किताब में भी ऐसा स्टेटमेंट बना हुआ है ना। तो सुनो उधर है ना पेंसिल से मुझे क्या लिखवाना है, देखो ना मैं लिख रहा हूं इधर, देखो मजा आएगा इधर। सी एक्ट में ना 28 को ऐसा नाम नहीं दिया है, बट 41 का नाम दिया डीम्ड Profits। क्या नाम दिया है? इन लोग Profits ही बोलते हैं। अरे इन लोग इस चैप्टर में जो भी इनकम है Profits, चैप्टर का नाम ही रखा Profits and Gains from Business और Profession, PGBP। एक से इधर रियल इनकम लिखा तो यहां क्या लिखूं 41 के बाजू में deemed business incomes, deemed income लिख दो तो भी चलेगा। हाँ ये मेरा बना, ये तो एक्ट में ही लिखा डीम्ड Profits। 28 को गवर्नमेंट ने कोई टैग नहीं दिया है। अरे कन्विंस होता तो अपने को मजा आता, हाँ यार 28 41 ये सोच के दो सेक्शन खोला है।
एक से सुनो, एक डाउट है, देखो ये देखो, मैंने अगर कोई स्टूडेंट को बोला चल तू फ्री में बैठ, पंद्रह हजार का फीस है लेकिन तू आके फ्री में बैठ, और वो बच्चा बैठा, तो भी कोई स्टूडेंट को डाउट आया सर इसको ऐसा नहीं बोल सकते any benefit perquisite arising in the course of business, मुझे थोड़ी बेनिफिट हुआ है, बच्चे को बेनिफिट हुआ है। मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से जब मैं रिटर्न फाइल करूंगा तो ये थोड़ी एनी बेनिफिट ऑफ परक्यूजिट स्टूडेंट के लिए बोल सकता है एक बेनिफिट मिल गया फ्री एजुकेशन, लेकिन स्टूडेंट कौन सा रिटर्न फाइल कर रहा है? स्टूडेंट का कोई इनकम फ्रॉम सैलरी भी नहीं है, वो इधर नौकरी करने आता है मेरे यहाँ पे, बच्चा पढ़ने आ रहा है, फिर हाउस प्रॉपर्टी में भी फिट नहीं हो रहा है, फिर Business में भी फिट नहीं हो, स्टूडेंट को बेनिफिट हुआ, स्टूडेंट बन के सोच, लेकिन स्टूडेंट के कौन से हेड में जाएगा? चलो इनकम फ्रॉम अदर सोर्स कोई बोल सकता है, लेकिन वो क्या रिटर्न में भरेगा, क्या टैक्स भरेगा? स्टूडेंट थोड़ी अपना उसको चीज को इनकम में दिखाएगा। और इनकम फ्रॉम अदर सोर्स में ऐसा कुछ नहीं है any benefit arising in the course of business, ऐसा कुछ है ही नहीं। Business के हेड में लिखा है कि कोई बेनिफिट परक्यूजिट अराइज होता है, सैलरी में भी लिखा है कि जॉब करते रहे कोई परक्यूजिट अराइज होते हैं तो जॉब करने वाले को टैक्स भरना पड़ता है, इनकम फ्रॉम अदर सोर्स में नहीं है। तो मतलब स्टूडेंट को बेनिफिट मिला है लेकिन उसको कहीं दिखाना नहीं है, फ्री में पढ़ के गया ठीक है। तो सी ये जो एनी बेनिफिट अराइजिंग कब होगा? जब मुझे कुछ मिला होगा। मुझे क्या मिल सकता है बताओ? मुझे तो स्टूडेंट कुछ देगा ना। स्टूडेंट को एक रईस ज्यादा स्टूडेंट आ गया, बोला सर आपने हमको पढ़ा है इतना लॉजिक वॉजिक कॉन्सेप्ट क्लियर किया, एक काम करो मेरे पापा का एयरलाइन का कंपनी है, आपको पूरी फैमिली के साथ पूरा वर्ल्ड टूर का टिकट। अरे वो कोई एयरलाइन कंपनी उसके पापा का ही है, <laughs> तो मुझे एयर टिकट दे दी, तो वाह ये तो मजा आ गया, ऐसे स्टूडेंट बहुत मिले मुझे, क्यों नहीं मिलते ऐसे स्टूडेंट? तो ऐसे तो वो मेरे लिए क्या होगा, any benefit perquisite arising in the course of business, तो उसकी वैल्यू का भी मुझे अपने रिटर्न्स में दिखाना पड़ता है। लोग दिखाते नहीं थे, लेकिन इन दिनों लॉ इसको लेके स्ट्रिक्ट हो गई है। और जो मुझे दिया ना उसको टीडीएस भी काटने को बोला हुआ है। अब टीडीएस वगैरह कैसे कटेगा, मैंने क्या बोला अभी मत सोच, बाद में सोचेंगे ना टाइम आने पे। समाप्त, इनकम का थियरी समाप्त। सुनिए इधर, लुक here, अपना ये चैप्टर कितने पार्ट में, प्लीज देखो, चार पार्ट। पहले था पार्ट वन डिडक्शन, खत्म हो गया, प्लीज देख। फिर part two expenses expressly disallowed, disal expressly disallowed, ये हो गया। फिर इनकम की थियरी थी, वो हो गया। एक्चुअली ये तो एक्सपेंस का थियरी था, ये भी एक्सपेंस का थियरी था, ये इनकम का थियरी था, है ना। इसके बाद क्या बचा मैं, अब जो थियरी वो ना इनकम की है ना एक्सपेंस की, स्पेशल प्रोविजन, इसको क्या बोलते हैं? ये देखो क्या बोलते हैं, स्पेशल प्रोविजंस। लेकिन इसको मैं आज नहीं छेड़ रहा हूं, okay, due to some reason मैं थोड़ा लेक्चर जल्दी छोड़ रहा हूं, okay. Revise and come, revise and come, please revise and come, please come on time. अपना 44 वाला ये जो सेट है ना वो बचा है, ओके। बाकी ये चैप्टर पूरा खत्म हो चुका है। लेकिन मेरे हिसाब से पता है इस चैप्टर को मैं खत्म हुआ नहीं बोलता हूँ। सुनो, कुछ चैप्टर से मैं क्या फील करता हूँ, तुम लोग भी वैसे ही फील करोगे। हाँ, बिजनेस ही चल रहा है अभी भी। सुनो, इसके बाद क्या होगा, इसके बाद पार्टनरशिप फर्म का एक चैप्टर होगा, वो 40 बी सिखाने के लिए। फिर ये मैट का चैप्टर होगा, मिनिमम ऑल्टरनेट टैक्स, उधर भी बिजनेस की फीलिंग आएगी। अरे फिर एक चैप्टर होगा ये कंसेशनल टैक्स रिजीम, एक सौ पंद्रह बी ए ए, एक सौ पंद्रह, उधर भी बिजनेस का, मतलब कुछ चैप्टर तो तुमको क्या लगेगा मालूम है, बिजनेस जैसा ही फील आएगा। और ये सब मालूम है एक झुंड में क्यों कर रहा था, ताकि बच्चा एग्जाम का क्वेश्चन नंबर 1 अच्छे से सॉल्व कर पाए। To be continued later, bye.